Hello everyone, welcome to wifistudy, changing the way of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के नंबर 1 स्टडी चैनल wifistudy पे। सो गाइस, जैसा कि आप सभी को मालूम है, डेली सुबह 8 बजे मंडे टू सैटरडे अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है जहां पे हम लोग 40 टू 50 मिनट के अंदर इंडिया के सबसे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर जो है वो हम लोग कवर करते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आप इसे रेगुलर देखते होंगे, शेयर करते होंगे अपने फैमिली के साथ में, फ्रेंड्स के साथ में, ताकि सभी लोग जो है इस सेशन को देख सकें। तो जैसा कि आपको मालूम है, कल हमारा सेशन नहीं हो पाया था, I was travelling. तो थर्ड ऑफ फरवरी और फोर्थ ऑफ फरवरी दो दिन का इंपॉर्टेंट सेशन है जो कि हम लोग कवर करने वाले हैं, ठीक है। और उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोगों को आवाज़ और बाकी सब जो है वो आ रही होगी। आवाज़ वाज़ आ रही है परफेक्टली, कोई दिक्कत तो नहीं है? ऑल राइट, ठीक है। तो हम लोग क्या करने वाले हैं, दो दिन के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है जो कि कवर करने वाले हैं। एक तो थर्ड ऑफ फरवरी और फोर्थ ऑफ फरवरी। आवाज़ वाज आ रही है परफेक्टली, कोई दिक्कत तो नहीं है? कवर करने वाले हैं, ठीक है। चलो, बहुत अच्छी बात है। ऑल राइट, ठीक है। तो सबसे पहले ये सारे के सारे एग्जाम, अगर आप इनमें से किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपको ये सेशन रेगुलर देखना चाहिए, फॉलो करना चाहिए। आपको बहुत कुछ जो है वो सीखने को मिलेगा। नॉट ओनली अबाउट कि आपके करिकुलम में क्या चल रहा है वो, उसके अलावा भी देश में दुनिया में क्या चल रहा है, क्या इंपॉर्टेंट है, क्या चीज़ें करनी चाहिए लाइफ के अंदर, बहुत चीज़ें हैं जो कि आपको सीखने को मिलती है। तो अपना एजेंडा क्या है दोस्तों दिन का हमारे इस क्लास का, सबसे पहले तो है प्रीवियस डे के क्वेश्चन कवर करेंगे, उसके बाद में कोट ऑफ द डे देखेंगे, ये सारे न्यूज़पेपर कवर करेंगे। काफ़ी सारे न्यूज़पेपर हैं जो कि सुबह 5 बजे आते हैं ई न्यूज़पेपर, और उसके बाद में मैं 4-5 न्यूज़पेपर आप लोगों के पढ़ने के बाद में इस सेशन को प्रिपेयर करता हूँ। आज के दिन हिस्ट्री में क्या हुआ, फन फैक्ट देखेंगे, 5 वोकैबुलरी द हिंदू में से और 7 क्विज, मतलब कुछ क्वेश्चन है जो कि आज के सेशन में से देखेंगे। कल के क्वेश्चन की बात करें तो मैंने आपसे पूछा था दोस्तों कि इंटरनेशनल बर्ड सेंचुरी तेलीना, तेलीना, तेलिनीलापुरम नाम की जो है वो कहाँ पर है, तो ये है आपके आंध्र प्रदेश के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था नेग्लेक्टेड ट्रॉपिकल डिजीज को लेकर कौन सा स्टेटमेंट सही है इसमें से, तो ये क्या है, globally a minuscule population is affected by NTD, ठीक है गाइज, है ना। चलो तो यहाँ पे है ना, तो काफ मतलब थोड़ी बहुत पॉपुलेशन है जो कि ग्लोबली इससे आज भी अफेक्टेड है। इसके अलावा ये स्टेटमेंट भी वैसे सही है, वैसे तो खैर ये वाला स्टेटमेंट भी सही है, मोस्टली आपको अफ्रीका और एशिया में देखने को मिलेगा, ये भी सही है, है ना, वैरायटी ऑफ पैथोजन से जो है ये देखने को मिलती है, और ये भी सही है। तो मेरे ख्याल से डी आपका आंसर है जो कि यहाँ पे होना चाहिए। चलो अगला सवाल की बात करें तो यहाँ पे था नेशनल कमीशन फॉर वुमेन को लेकर, तो पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, स्टैच्यूरी बॉडी है, establish under the sexual harassment of women at work place act, और विशाखा गाइडलाइंस आप सभी को मैंने पहले भी कई बार जो है वो पढ़ाया है। और सेकंड भी सही है, it can not take suo motu action to inquire into the cases, तो आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट था बॉम्ब साइक्लोन को लेकर, ठीक है, which one of the following statement is correct about it, तो ये मिड एल्टीट्यूड के ऊपर होता है, बात बिल्कुल सही है, है ना, लेकिन हाई प्रेशर नहीं होता, सेंटर में क्या होता है, लो प्रेशर होता है, तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। समर सीजन के टाइम पे देखने को मिलेगा, ये बात बिल्कुल ठीक है। और अटलांटिक और नॉर्थ वेस्टर्न पैसिफिक वाटर में देखने को मिलेगा जनरली, तो ये भी समवेयर जो है सही बात है, ठीक है, समवेयर। तो अपन यहाँ पे सबसे बेस्ट जो रेलिवेंट आंसर होगा वो यहाँ पे बी लगाएंगे। सेहत इनिशिएटिव को लेकर बात करें तो ये ministry of family and health welfare के द्वारा स्टार्ट है जो कि करा गया था, ठीक है गाइज। चलिए इसके अलावा अगर आपको किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करनी है, जैसे कि ssc है, UPSC, इंडिया के किसी भी एग्जाम के लिए, तो आप गुरुकुल बैच को भी ज्वाइन कर सकते हैं जो कि अभी ssc में लॉन्च किया गया है। यहाँ पे आपको साइंस, जीके, मैथ, रीजनिंग और बाकी सारे भी जो टॉप एजुकेटर्स हैं उन सबकी क्लासेस आपको मिल जाएगी। Weekly test, live classes, unlimited access आपको मिलेगा यहाँ पे। और 40 प्लस एग्जाम की तैयारी आप घर बैठे कर सकते हैं और आपको रेफरल कोड लगाना पड़ेगा बी एच यू टेन या भुवनेश टेन, जिससे आपको 10% ऑफ मिल जाएगा। आप इस रेफरल कोड को UPSC, PCS, Defence, Banking, SSC किसी भी एग्जाम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपको ऐप डाउनलोड करनी है, मोबाइल नंबर डालना है, उसके बाद में गोल सेलेक्ट करना है। यहाँ पे आपका हो सकता है UPSC हो, कोई सीए हो, कोई कैट हो, क्लैट हो, कुछ भी। फिर प्लस में जाना है, गेट सब्सक्रिप्शन में 12 या 24 मंथ, और यहाँ पे बी एच यू टेन है जो कि आपको लगाना है। और एक बच्चे की एजुकेशन आप smile for all society dot O R G की वेबसाइट पे जाके स्पॉन्सर ए चाइल्ड एजुकेशन करके भी कर सकते हैं, ठीक है। आप वॉलंटियर भी बन सकते हैं अगर आप किसी भी शहर में रहते हैं तो। मात्र पाँच सौ रुपये पर मंथ में एक बच्चे की एजुकेशन आप स्पॉन्सर कर सकते हैं एक पिज़्ज़ा की कॉस्ट पे। चलिए आज का कोट ऑफ द डे है, when something is important enough you do it even if the odds are not in your favour. तो एक बहुत सही बात है जो कि यहाँ पे एलन मस्क के द्वारा बोली गई है कि जब कोई चीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट होती है ना, तो चाहे कितने ही कॉम्प्लिकेशन आए, कितने ही मुश्किलें आए, वो काम आप करते ही करते हो। तो अगर आपके लिए ये जॉब इंपॉर्टेंट है जिसकी आप प्रिपरेशन कर रहे हो, अगर आपके लिए कोई अपना बिजनेस इंपॉर्टेंट है, अगर आप के लिए जो भी चीज़ लाइफ में इंपॉर्टेंट है या मैटर करती है ना गाइस, कभी भी उस चीज़ को मत छोड़ा करो, चाहे कंडीशन कितनी ही ऑड्स क्यों ना हो। और कंडीशन तो ऑड्स आएगी आएगी ना, अगर इतना ही आसान होता तो इस चीज़ की इतनी इंपॉर्टेंस होती ही नहीं। अगर जो हर एक की लाइफ अलग अलग है, हर एक के स्ट्रगल अलग अलग है, हर एक की सक्सेस अलग अलग है, है ना, हर एक का लाइफ में जीने का तरीका अलग है, तो ऑड्स भी अलग अलग होते हैं। तो इन ऑड्स तो को जो है, ठीक है, देखने की कोशिश करो, समझने की कोशिश करो और आगे बढ़ो, क्योंकि कॉम्प्लिकेशंस तो आएंगे लेकिन जीत उसी की होती है जब आप स्ट्रगल के साथ में जो है वो आगे बढ़ते हो, कितनी प्रॉब्लम आए उसको फेस करके आगे बढ़ते हो, ठीक है। यहाँ पे एक बच्चे ने बोला कि सर आंसर यहाँ पे दूसरा होगा सेहत का। हाँ यार बात सही है, आपकी फैमिली और वेलफेयर नहीं होगा। ये तो इनिशिएटिव जो है ना, ये मिनिस्ट्री ऑफ Defence के द्वारा किया गया था। एक्चुअली में पेंशन वाला बनाया गया था ना प्लेटफॉर्म, पेंशन के लिए और आपके मेडिकल के लिए, मेडिकल की आ, सुविधाओं के लिए टेली मेडिसिन की सुविधा भी थी, है ना। तो मिनिस्ट्री ऑफ Defence होगा इसका सही आंसर, फैमिली और हेल्थ वेलफेयर नहीं होगा।
ठीक है, चलो आगे बात करते हैं। सबसे पहले कल के न्यूज़पेपर की बात करें, कल हमने कवर नहीं किया था थर्ड ऑफ फरवरी का न्यूज़पेपर। तो सबसे पहले द हिंदू का फ्रंट पेज आप देख सकते हैं। यहाँ पे सबसे पहले बताया गया कि 3300 करोड़ रुपए जो मनरेगा का वेजेस है वो भी, भी अनपेड है, यानी कि स्टेट को पैसा नहीं मिला। यहाँ पे क्रिमिनल लॉज में दोस्तों अमेंडमेंट करने को लेकर बात करी जा रही है, इसके बारे में बात करेंगे। यहाँ पे राम टेम्पल का इशू है, यहाँ पे इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर दिखाया गया। आपको मालूम है एक एसबीआई दोस्तों एक मात्र ऐसा bank है जिसकी इलेक्टोरल बॉन्ड को लेता है। और ये जेटली साहब दोस्तों जाने से पहले ऐसा प्यारा सा काम करके गए थे ना हमारे पॉलिटिशियंस के लिए, पॉलिटिकल पार्टी के लिए, सबने जो है वो सैल्यूट किया होगा। जो ब्लैक मनी है उसको वाइट करने का पॉलिटिकल पार्टीज के लिए बहुत ही सिंपल तरीका निकाला इलेक्टोरल बॉन्ड। जो भी चाहे वो डोनेशन दे सकता है दोस्तों, जितना चाहे दे सकता है, उसका नाम जो है वो कभी भी बाहर नहीं आएगा। ओके, bank में जाओ, पहले तो क्या चोरी छुपे देना पड़ता था, अभी तो सिंपल तरीका है, bank में जाओ और पैसे दे दो। और इंटरेस्टिंग बात पता है क्या है कि अगर आप कोई अच्छा काम करने के लिए पैसे देते हो तो देश में आपको 50% रिबेट मिलता है टैक्स के अंदर, लेकिन अगर आप पॉलिटिकल पार्टी को पैसा देते हो तो आपको 100% रिबेट मिलता है टैक्स के अंदर। यानी कि आप सरकार को मत दो, सीधे पॉलिटिकल पार्टी को दो ना। <laughs> तो इसीलिए ऐसे समझ गए, तो कहने का मतलब ये है, मतलब तो 100% टैक्स में रिबेट है जो कि आपको मिलता है, तो डायरेक्टली फंड जो है वो दो, क्या दिक्कत है, आपको वापस सरकार पैसा दे देगी, जनता के पैसे आपके पास आ जाएंगे टैक्स में से वापस, और आप दो सीधे, ठीक है इलेक्टोरल बॉन्ड से सरकार को। ठीक है गाइज, चलो आगे बात करते हैं जो कि यहाँ पे मायावती जी को लेकर है। इनका भी सपना है कि वापस आएगा इनकी पॉलिटिकल पार्टी बीएसपी। इन्होंने कहना है कि 2007 में भी हमें, हमें ऐसे इग्नोर किया गया था, लेकिन हम वापस से लौट के आए थे। तो मैडम को पता नहीं है कि 2007 और 2022 में बहुत फ़र्क है। 15 साल पहले की एजुकेशन लेवल और आज में काफ़ी फ़र्क आया है। तो मायावती, मायावती जी तो वापस आना कि इनका सपना जो है वो सपना रह जाएगा। फिंच के द्वारा दोस्तों बताया गया है कि फिस्कल डेफिसिट टारगेट जो है ना उसको लेकर है कि हमने जो टारगेट यहाँ पे बनाया है उसका अचीव करना बहुत ही मुश्किल है और फिस्कल डेफिसिट काफ़ी ज़्यादा है जो कि रह सकता है। यहाँ पे इंटरनेशनल वेटलैंड डे के ऊपर ये फोटो है जो कि यहाँ पे आपको दिखाई गई है। तो ये आपका कुल मिला के फ्रंट पेज है कल के न्यूज़पेपर का। और इंपॉर्टेंट की बात करें तो गवर्नमेंट ने दोस्तों स्टार्ट किया है process of comprehensive amendment to criminal laws. तो यहाँ पे डब्ल्यूसीडी मंत्री जो है स्मृति ईरानी है ना, आपको मालूम है ना क्योंकि सास भी कहीं भी बहू थी है ना, तो, आ, तो इन्होंने बोला है कि क्रिमिनल लॉज जो है ना उनके अंदर कई सारे अमेंडमेंट है जो कि अभी किया जाएंगे, जिसके अंदर सबसे बड़ा क्वेश्चन दोस्तों जो आज के टाइम पे गवर्नमेंट और आ, कोर्ट के सामने है वो है मेरिट, आ, किसको लेकर, यहाँ पे मैरिटल रेप को लेकर। आ, इंडिया के अंदर एक कानून है जो कि नहीं है, है ना, शादी के बाद में 18 साल से ऊपर या 18 साल से नीचे अगर कोई महिला होती है और शादी हो चुकी होती है तो सेक्शन 375 आईपीसी जो है उसके अंदर एक्सेप्शन दे रखा है पुरुषों को, उसके अंदर पुरुषों को क्या है एक्सेप्शन है, ठीक है ना, वो रेप नहीं माना जाता है। ओके, तो नो का मतलब नो, जो आपने मूवी देखी होगी ना अमिताभ बच्चन का एक डायलॉग होता है, तो ये शादी से पहले ही लागू होता है, बाद में लागू नहीं होता है। तो ये थोड़ा सा अजीब कानून है। दुनिया में बहुत देशों में दोस्तों मैरिटल रेप जो है वो कंसिडर किया जाता है एज अ रेप, हमारे यहाँ पे नहीं है। तो इसी को लेकर दोस्तों यहाँ पे बताया गया है कि हो सकता है इसको लेकर बातचीत हो।
और सेक्शन 3 जो protection of the women from domestic violence act 2005 है ना, उसमें भी डोमेस्टिक वायलेंस की जो है physical, sexual, verbal, emotional abuse के बारे में बात किया गया है। तो ये भी बोला जाता है कि यार जब ऑलरेडी सेक्शन 3 है हमारे यहाँ पे, है ना, protection of women from domestic violence act 2005 है, तो फिर इसकी क्या ज़रूरत है, है ना। लेकिन दोस्तों क्या है कि रेप जो है ये बहुत ही ब्रॉड वर्ड है, बहुत ही ज़्यादा इसके अंदर बहुत ही, अ, के जो सज़ा है वो बहुत ज़्यादा है। लेकिन जो यहाँ पे वो डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट है 2005, उसके अंदर इतनी सज़ा नहीं है, इतना हार्श पनिशमेंट नहीं है। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 4 किया गया था 2015-16 के अंदर, है ना, 2015-16 के अंदर किया गया था सर्वे। उसके अंदर दोस्तों बताया गया था कि ओके, और इसमें मतलब नंबर बहुत ही खतरनाक आया था यार, 83% रिपोर्ट किए थे कि करंट हस्बैंड के द्वारा उनको सेक्सुअल अब्यूज़ या किसी भी तरीके से अब्यूज़ जो है ना वो झेलने को मिलता है। तो नंबर बहुत ज़्यादा बढ़ा है यार ये, मतलब ये अवेयरनेस क्रिएट करना बहुत ज़रूरी है गवर्नमेंट को भी और सारे सभी लोगों को कि ये मतलब बहुत ही हीनियस चीज़ है कि अगर आप डोमेस्टिक वायलेंस कर रहे हो, इस तरीके से चीज़ें कर रहे हो। और इसका सबसे मेजर इंपॉर्टेंट रोल पता है क्या है? एजुकेशन है। जब आप स्कूल कॉलेज में इन चीज़ों की अवेयरनेस कराई जाती है, बताया जाता है, बच्चों को पढ़ाया जाता है सही तरीके से, है ना, उनको उनके जो थॉट प्रोसेस है उनको बदलना, उनको अच्छी तरीके से काम समझाना, तब चीज़ें जाके धीरे धीरे इम्प्रोवाइज होने लगती है। ठीक है, चलो आगे बात। <laughs> एक बच्चा बोल रहा आलोक कि इंडिया में नो का मतलब यस। हाँ यार, अपने यहाँ तो गाना भी बना हुआ है ना, इश्क में ना का मतलब तो हाँ होता है। <laughs> सलमान खान का गाना है, आपने सुना होगा। ओके, एक बार बहुत इंटरेस्टिंग केस भी मैंने आपको बताया था, याद है आपको? एक ऑस्ट्रेलियन जज ने, एक इंडियन था जो कि ऑस्ट्रेलिया में काफ़ी दिनों से एक लड़की को परेशान कर रहा था, पटाने की कोशिश कर रहा था, ओके, गर्लफ्रेंड बनाने की कोशिश कर रहा था, पटाने इज़ रॉन्ग वर्ड, तो गर्लफ्रेंड बनाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो मना करते करते वो इतनी परेशान हो गई, उसने केस कर दिया। फिर जज के सामने इंडियन लॉयर था, इंडियन वो था पर्सन, तो कई सारी इंडियन मूवीज़ दिखाई गई जिसके अंदर दिखाया गया कि कितना जब लड़का पीछे पड़ता है, पीछे पड़ता है, लड़की हाँ बोल देती। तो लड़के का जो पूरा ब्रेन सेटअप है, जो पूरा माइंडसेट है, वो इंडियन कल्चर के हिसाब, इंडियन कल्चर नहीं बोलेंगे लेकिन इंडियन, आ, ये जो फिल्म जो दिखाई जाती है ना, इनके हिसाब से उसका बना हुआ है। तो वहाँ पे ऐसा ही होता है कि आप मल्टीपल टाइम पीछे पड़ते हो ना, तब लड़की हाँ बोलती है, ऐसा लगता है लोगों को। <laughs> तो मूवीज़ में ऐसा दिखाया जाता है। तो उसने को भी लगा वहाँ पे जाके कि ऐसे करने से क्या है, गर्लफ्रेंड बन जाएगी उसको। <laughs> लेकिन ऐसा नहीं होता है जेनुअनली। ओके चलिए ठीक है, तो ये केस था ये। और पता है जज ने जब वो मूवीज़ देखी, कई सारी मूवीज़ दिखाई गई है ना जिसके अंदर आ, इस तरीके से दिखाया गया है, तो फिर वो भी कन्विंस हो गया कि यार बात तो सही है एकदम। ओके <laughs> बॉलीवुड मूवीज़ के अंदर या इंडियन मूवीज़ के अपने आप में ऐसा होता है। तो काफ़ी सारी मूवीज़ के बाद में ही गॉट कन्विंस्ड, तो उसने क्या किया, उसको छोड़ दिया कि यार इसकी तो कोई गलती नहीं है, तो बेचारा बचपन से ही ऐसा ही, इसका मेंटल सेटअप ही ऐसा हुआ है। <laughs> ठीक है, चलो आगे बात करते हैं, नेक्स्ट चलते हैं ना।
ठीक है, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग केस था ये मतलब। चलिए पेज नंबर तीन के बारे में बात करते हैं। तो एक्चुअली के अंदर देखो ये जो सिस्टम है ना, ये जो ये जो सोच है ना, ये सोच बिल्डअप होती है आपके स्कूल एजुकेशन से। आप बचपन से कैसे पढ़ते हुए आए हैं, हम कैसे इन्वायरमेंट में रहे हैं, हमारे टीचर्स ने हमें क्या सिखाया है, किन चीज़ों पे मना किया है, दैट इज़, ये सब चीज़ें हैं जो कि आपके पूरे दिमाग को सेटअप करती है। समझ गए कि किन चीज़ों से यस होता है, किन चीज़ों से नो होता है। <laughs> ये सबसे बड़ा फ़र्क है जो कि ये होता है। जहांगीर बोल रहे हैं सर आपकी गर्लफ्रेंड है? यार जहांगीर आ, मेरी गर्लफ्रेंड नहीं है, जो मेरी गर्लफ्रेंड थी अभी वो मेरी वाइफ है। <laughs> ठीक है, तो चलो ठीक है, आगे बात करते हैं, पेज नंबर तीन की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों डेलिमिटेशन कमीशन का जो टाइम पीरियड है उनको एक्सटेंड किया गया है वापस से, और इलेक्शन तो खैर पता नहीं कब होंगे। तो यहाँ पे हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है, एक तो सुल्तानपुर नेशनल पार्क आप सभी को मालूम होगा कहाँ पर है, हरियाणा में है, है ना। सुल्तान पिक्चर देखी होगी ना, है ना, जिसमें बहुत ही है ना बकवास सी हरियाणवी लैंग्वेज बोल के बोलते हैं <laughs> सलमान खान। <laughs> ठीक है, अरे तो हालांकि हरियाणवी लैंग्वेज बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बहुत ही मज़ा आता है सुनने के अंदर। जैसे एक आमिर खान की दंगल मूवी थी, उसमें हरियाणवी बोली गई थी बहुत ही परफेक्टली, और एक सलमान खान <laughs> वाली थी। <coughs> लेकिन मूवी से आप याद कर सकते याद कर सकते हो, है ना। तो सुल्तानपुर नेशनल पार्क जो है वहाँ पे क्या वेटलैंड्स भी है और काफ़ी ज़बरदस्त एरिया है, तो इसको कल्चरली डेवलप करके टूरिज्म के लिए आगे बढ़ाने के लेकर यहाँ पे बोला गया। हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों एक और रिपोर्ट के बारे में। रिसेंटली रिपोर्ट्स आई है जिसमें दोस्तों जर्नलिज्म को ऊपर अटैक को लेकर बताया गया है कि कई सारे जर्नलिस्ट आपको मालूम है दोस्तों जो सही रिपोर्टिंग करने की कोशिश करते हैं, जांच पड़ताल करने की कोशिश करते हैं, उनके मर्डर हो जाते हैं, उनको कई बार जो है अटैक्स हो जाते हैं। तो बताया गया है दोस्तों कि छः जर्नलिस्ट की मृत्यु हो गई, एक सौ आठ लोगों के ऊपर अटैक हुए दो हज़ार इक्कीस के अंदर, जिसमें जम्मू एंड कश्मीर, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और त्रिपुरा, ये चार राज्य ऐसे हैं जहां पे सबसे ज़्यादा अटैक जर्नलिस्ट और मीडिया पर्सन के ऊपर देखने को मिले हैं। तो नई दिल्ली के बेस्ड एक राइट ग्रुप है, उनके द्वारा ये रिपोर्ट है जो कि पब्लिश करी गई है। ठीक है, तो एक सौ आठ लोगों के ऊपर अटैक है, तेरह मीडिया हाउसेज है, न्यूज़पेपर है जिनको टारगेट है जो कि किया गया है। इंडिया फ्रीडम, यहाँ से एक और दोस्तों अंडरस्टैंडिंग जो निकल के आती है आपके पेपर के लिए, वो निकल के आती है India press freedom report two thousand twenty one. Okay, जैसा कि आप सभी को मालूम है जिसके अंदर रैंकिंग दे रखी है हमारी, और वो रैंकिंग बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। चलो, तो यहाँ पे आपसे पेपर में पूछेंगे सबसे ज़्यादा अटैक किस कौन से राज्य में हुए हैं, तो जम्मू कश्मीर, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और त्रिपुरा। मध्य प्रदेश में तो जर्नलिस्ट छोड़ो, जो अपने ये है ना क्या बोलते हैं अपने स्टैंड अप कॉमेडियंस है, उनके ऊपर भी <laughs> अटैक हुए हैं। <laughs> तो वहाँ तो और भी नेक्स्ट लेवल है, मतलब एकदम। ऑलरेडी बहुत सारे जर्नलिस्ट, देश के सत्तर परसेंट जर्नलिस्ट जो है वो जर्नलिज्म से तौबा कर चुके हैं, एक बार वो प्रेजेंटर बन चुके हैं, एंकर बन चुके हैं, उन्होंने जर्नलिज्म करना छोड़ दिया है। थोड़े बहुत बचे उनके ऊपर अटैक इस तरीके से होंगे तो बेचारे वो भी अगर नहीं करेंगे तो फिर देश को सही इन्फॉर्मेशन कौन देगा। तो इसलिए ज़रूरी है दोस्तों डेमोक्रेसी के अंदर फोर्थ पिलर हमेशा, अ, मीडिया को, जर्नलिज्म को इसीलिए माना गया है क्योंकि दे आर द वन जो कि राइट इन्फॉर्मेशन लोगों तक लेके जाते हैं। ठीक है, लोगों तक राइट इन्फॉर्मेशन पहुंचेगी तभी लोग जो है सही कैंडिडेट को चुनेंगे, सही इलेक्शन में अपना एक्सरसाइज करेंगे अपने वोट का। तो सही इन्फॉर्मेशन, राइट इन्फॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, किसी भी देश को आगे बढ़ने के लिए, आगे चलाने के लिए। चलो ठीक है गाइस, तो आगे बात करते हैं। तो यहाँ पे हमारी रैंक जो 2021 के अंदर अप्रैल में रिपोर्ट आई थी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स, जहाँ पे हमारी रैंकिंग 142 आई है आउट ऑफ 180 कंट्रीज। ये किसके द्वारा पब्लिश करी जाती है? रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा। एक नॉट फॉर प्रॉफिट बॉडी है, पेरिस बेस्ड बॉडी है, और यूएन, यूनेस्को, है ना, काउंसिल ऑफ यूरोप, सबके साथ में मिलकर है जो कि ये काम करती है। ओके गाइस, इसके अलावा इंडेक्स के अंदर कई सारे कंट्रीज को रीजन के अकॉर्डिंगली भी जो है वो लेवल ऑफ फ्रीडम है ना अवेलेबल टू जर्नलिस्ट इसके ऊपर है जो कि डिफाइन किया जाता है। It is not an indicator of the quality, quality of the journalism. देखो ये कोई इंडिकेटर क्वालिटी को लेकर नहीं है कि क्वालिटी क्या है आपके वहाँ पे जर्नलिज्म, है ना। इट इज़ अ रिपोर्ट जहाँ पे फ्रीडम की बात होती है कि कितनी जर्नलिज्म को, जर्नलिस्ट को फ्रीडम मिलती है। ओके, जब तक फ्रीडम ही नहीं मिलेगी तब तक काम कैसे चलेगा। चलिए आगे बात करते हैं journalism the main, okay, journalism क्या है, main vaccine against disinformation. Okay, तो इसको दोस्तों जर्नलिज्म को 73% आउट ऑफ 180 कंट्रीज में तो कंप्लीटली या फिर पार्शियली ब्लॉक कर रखा हुआ है। ओनली 12 ऑफ द इंडेक्स 180 कंट्रीज, सिर्फ 12 ऐसे देश है 180 कंट्रीज के अंदर जो कि फेवरेबल इन्वायरमेंट है जहाँ पे जर्नलिज्म के लिए। कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के अंदर तो हालत और भी ज़्यादा खराब हो गए। ठीक है गाइस, मेजरली जो कंसर्न है वो एशिया पैसिफिक रीजन के ऊपर है। कई सारे कंट्रीज जो है वो कोशिश कर रहे हैं फ्रीडम ऑफ प्रेस की कर्ब करने को लेकर, है ना, उनके खिलाफ सेडिशन चार्ज लगाना, स्टेट के सीक्रेट्स को लेकर, नेशनल सिक्योरिटी को लेकर कई सारे ड्रैकोनियन लॉज है जो कि लगा दिए जाते हैं। ओके गाइज, इसके अलावा नॉर्वे के बारे में बात करें तो दुनिया के पांचवें साल लगातार दोस्तों नंबर 1 के ऊपर रहा। उसके बाद फिनलैंड, डेनमार्क, इरिट्रिया दोस्तों देश में दुनिया में बॉटम के ऊपर है और चाइना की रैंकिंग भी 177 के ऊपर है। ठीक है, <laughs> और नॉर्थ कोरिया से ऊपर है, बस हल्का सा ही ऊपर है नॉर्थ कोरिया से चाइना। <laughs> ठीक है, तुर्कमेनिस्तान 178 के ऊपर। चलो नॉर्थ कोरिया का तो जर्नलिज्म उस तरीके से, डिक्टेटर मूवी देखिए है ना, <laughs> किम जोंग से अगर कोई सवाल पूछ लेता होगा ना तो जैसे पीछे जाके ऐसे कर देता होगा <laughs> उसके बॉडीगार्ड समझ जाते होंगे कि आज इस जर्नलिस्ट को जो है वो ऊपर भेजना है आज। चलिए, हमारी परफॉर्मेंस भी दोस्तों कुछ खास नहीं है। हमारे प्रधानमंत्री जब से प्रधानमंत्री बने तब से उन्होंने एक भी इंटरव्यू जो है वो किसी जर्नलिस्ट को नहीं दिया है। एंकर्स को देते रहते हैं, फिल्म स्टार्स को देते रहते हैं। और रैंकिंग हमारी 142 है, इसकी वजह से दो, 2020 के अंदर भी इतनी थी और 2021 के अंदर भी सेम है। तो हम लोग भी दोस्तों काफ़ी पुअरली है। और नेपाल की 106 है, श्रीलंका की 127 है, भूटान के 65 है, इनफैक्ट पाकिस्तान भी बहुत ही क्लोज है हमारे 145 के ऊपर है, है ना। और बैड फॉर जर्नलिज्म जो के तौर पे कंट्री है जो कि हमारे यहाँ पे बताया गया है।
चलिए आगे बात करते हैं, और ये सब तो मैंने आपको बता ही दिया है, ठीक है। इसके अलावा रीज़न क्या है दोस्तों, रीज़न ये है कि सबसे पहले तो जर्नलिस्ट के ऊपर अटैक है ना, एवरी काइंड ऑफ अटैक जो है पुलिस के वायलेंस के अगेंस्ट रिपोर्टर्स को देखना, एक्टिविस्ट हो गए, तो ये सारे जो है वो हमेशा कोई ना कोई केस लगा के अगर कोई रिपोर्टिंग करता है तो उसको जेल में डाल दिया जाता है। अटैक्स होते हैं कई सारे ग्रुप्स के द्वारा उनके ऊपर, ओके, जिसके अंदर कई सारे जर्नलिस्ट के द्वारा तो महिलाओं को भी टारगेट किया जाता है हैरेसमेंट को लेकर, आपने देखा ही है पिछले कुछ सालों के अंदर, है ना। फ्रीडम ऑफ प्रेस की अगर बात करें तो ये दोस्तों आपने संजू मूवी देखी होगी ना, संजू मूवी के अंदर वो बोलता है संजू कि यार ये मेरे कोई भी सवाल पूछे क्वेश्चन मार्क लगा देते हैं <laughs> मीडिया वाले। तो ये क्वेश्चन मार्क करने की जो आज़ादी है दोस्तों जो मीडिया को मिली हुई है, freedom of speech and expression से मिली हुई है, आर्टिकल 19 से मिली हुई है। आर्टिकल 19(1 का जो ए है हमारा दोस्तों फंडामेंटल राइट, उसमें सभी को, आपको भी मिली है free freedom of speech and expression, साथ में मीडिया को भी मिली है कि वो क्वेश्चन कर सकते हैं, समझ गए। तो प्रोटेक्शन ऑफ है ना, क्वेश्चन मार्क ये होता है, ओके। अब ये तो समझदार वाली बात है कि समझदार लोगों ने क्वेश्चन मार्क को देखा, लेकिन 90% लोगों ने क्वेश्चन मार्क को नहीं देखा <laughs> ठीक है। तो न्यूज़ जो है वो सनसनी बनाने का ये भी एक तरीका है, कुछ भी पूछ के आगे क्वेश्चन मार्क लगा दो। आपने देखा होगा ना, है ना, मीडिया चैनल्स जो है वो कुछ भी लिख देते हैं। इंडिया के, इंडिया के बजट के टाइम पे पाकिस्तान हिल रहा था, पाकिस्तान धूज रहा था, इमरान खान काँप रहे थे। <laughs> सेंसेशन जो है ना वो क्रिएट करने की कोशिश है जो कि करी जाती है। चलिए ठीक है, तो 1950 के अंदर सुप्रीम कोर्ट में एक केस हुआ था Romesh Thapar versus state of Madras, जहां पे दोस्तों ऑब्जर्व किया गया फ्रीडम ऑफ प्रेस के बारे में और फाउंडेशन रखी गई डेमोक्रेटिक ऑर्गेनाइजेशंस को लेकर। ओके, हालांकि फ्रीडम ऑफ प्रेस भी दोस्तों एब्सोल्यूट नहीं है, ऐसा नहीं कि कुछ भी करके आप हमेशा फ्रीडम ऑफ प्रेस की बात करोगे। इसके ऊपर भी दोस्तों रिस्ट्रिक्शंस जो कि हमने आर्टिकल 19(2 के ऊपर है जो कि लगा रखे हैं, जैसे कि अगर कल को मान लीजिए कोई देश के सोवरेनिटी इंटीग्रिटी के ऊपर कोई सवाल आता है, सिक्योरिटी के ऊपर सवाल आता है, कोई फॉरेन स्टेट के ऊपर, पब्लिक ऑर्डर के ऊपर, डिसेंसी, मॉरलिटी, है ना, आप किसी की भी अगर जो है इमेज को ख़राब करने की कोशिश करो तो डिफामेशन का केस है जो कि लगा सकते हो। ठीक है गाइज, तो ये सब चीज़ें हैं। चलिए आगे बात करते हैं, पेज नंबर 11 की तरफ चलते हैं। ये कल का ही न्यूज़पेपर है, कल की ये तो इंडिया और श्रीलंका के बीच में दोस्तों 500 मिलियन डॉलर का लोन एग्रीमेंट है जो कि हुआ है और एग्जिम bank है जो कि इसके अंदर इन्वॉल्व है, है ना। यूएस ने दोस्तों, नाटो ने जो है और अपनी सेना है जो कि यूक्रेन की बॉर्डर के ऊपर लगा दी है। और ठीक है, आगे बात करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक्स-, एग्जिम bank का फुल फॉर्म है export import bank of India. ये bank का काम क्या है कि हमारे एक्सपोर्ट और इंपोर्ट को बढ़ावा देना है, समझ गए, स्पेशली एक्सपोर्ट को बढ़ावा देना है। आपको मालूम है ना कि हम लोग फॉर एग्जाम्पल आज 600 बिलियन डॉलर के आसपास का जो है वो इम्पोर्ट करवाते हैं, एक्सपोर्ट जो हम लोग करते हैं फिर वो तीन सौ साढ़े तीन सौ बिलियन डॉलर का ही कर पाते हैं, है ना। तो ये गैप बहुत ज़्यादा है, फिस्कल डेफिशिएंट, एक ट्रेड डेफिशिएंट बहुत ज़्यादा है।
तो इसको कम करने की कोशिश करना और एक्सपोर्ट को बढ़ावा देना, तो ये हमारे काम है एग्जिम bank का। और एग्जिम bank और श्रीलंका ने दोनों ने मिलकर 500 मिलियन डॉलर का लाइन ऑफ क्रेडिट एग्रीमेंट है, जो कि क्या है, लाइन ऑफ क्रेडिट एग्रीमेंट जब होता है तो उसका मतलब होता है कि आप क्रेडिट दे रहे हो उसको। क्रेडिट का मतलब क्या होता है, क्रेडिट कार्ड क्या करता है, आपको पहले से पैसा देता है, बाद में लेता है। तो लाइन ऑफ क्रेडिट है जो कि हमने दिया है और हम लोग हेल्प कर रहे हैं श्रीलंका को, जो फ्यूल का शॉर्टेज आया है, जो इकोनॉमी की वहाँ पे हालत बहुत ख़राब है, है ना, महंगाई बहुत बढ़ गई है, इन्फ्लेशन बढ़ गई है, तो उन सब चीज़ों से काउंटर करने को लेकर उनके पास में डॉलर बचा ही नहीं है, फॉरेन करेंसी बची नहीं है, समझ गए, ठीक, क्योंकि टूरिज्म से ही दोस्तों उनके पास में फॉरेन करेंसी है जो कि आया करती थी, टूरिज्म तबाह हो गया दो साल से, इसकी वजह से हमारे यहाँ पे क्या होता है कि बहुत बाहर की कंपनी बहुत सारी है, इसलिए डॉलर्स बहुत आते हैं, डॉलर्स बहुत आते हैं, आरबीआई के पास में फॉरेक्स बहुत ज़्यादा है, फॉरेक्स आपने देखा होगा छः सौ साढ़े छः सौ बिलियन डॉलर पहुँच गए, है ना। तो कल को अगर हमें ट्रेड करना है तो ट्रेड करने के पास लिए हमारे पास में करेंसी पड़ी है, है ना, ये कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। New Delhi support for fuel, ये देखिए फ्यूल के इंपोर्ट के लिए, अब इंपोर्ट करवाओगे तो आपको डॉलर देना पड़ेगा, डॉलर है नहीं, इसलिए हमने 500 मिलियन डॉलर का क्रेडिट है जो कि इनको दिया है, ठीक है। इन्होंने दोस्तों चाइना से और इंडिया से दोनों से जो है ये काफ़ी पैसा है जो कि ले रहे हैं। करेंसी स्वैप एग्रीमेंट भी किया था 400 मिलियन डॉलर का, है ना, करेंसी स्वैप भी हमने इनको डॉलर दिए, इन्होंने हमको दूसरी करेंसी दी, इस तरीके से, ठीक है। तो एग्जिम bank की बात करें तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा इसको सेटअप किया गया इंडिया एक्ट 1981 के तहत के तहत है, ताकि हम चाहते हैं कि ग्रोथ का काम करें इंडस्ट्रीज के लिए, एसएमई के लिए, प्रोडक्ट एंड सर्विसेज को डेवलपमेंट को लेकर हमारे लिए जरूरी है कि टेक्नोलॉजी ट्रांसफर हो, एक्सपोर्ट इंपोर्ट ज़्यादा हो। आगे बात करते हैं पेज नंबर 14 दोस्तों, यहाँ पे बात करेंगे जो इंपॉर्टेंट है, जो कि है यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे न्यूज़ है कोने में है ना, किसको लेकर है, न्यूजीलैंड के प्लेयर है दोस्तों मिशेल। तो मिशेल को ICC spirit of the cricket का अवार्ड है जो कि नवाजा गया है 2021 का। Spirit of the cricket award दोस्तों तब मिलता है तब आप कुछ ऐसी स्पोर्ट्समैनशिप है जो कि दिखाते हो। अरे भाई क्रिकेट को तो जेंटलमैन्स गेम बोला जाता था, आपको मालूम है, आजकल जेंटलमैन्स तो कम हो गए। <laughs> ओके, आजकल तो खैर ऑस्ट्रेलिया वाले ये लोग थे जिन्होंने सबसे पहले जेंटलमैनशिप को धीरे धीरे डिग्रेड करना चालू किया। ये अब तो खैर ऑस्ट्रेलियन टीम काफ़ी सुधर गई है, क्योंकि दो क्या होता है कि कैप्टन के ऊपर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर आपका कैप्टन बहुत ही एग्रेसिव है तो टीम भी बहुत एग्रेसिव होती है, अगर आपका कैप्टन कूल है तो आपकी टीम भी बहुत कूल होती है। तो अभी आपने देखा होगा पैट कमिंग्स कैप्टन बने हुए ऑस्ट्रेलिया के, तो उन्होंने स्लेजिंग व्लेजिंग करना, गाली गलौज करना, लड़ाई झगड़े करना सब बंद कर दिया। उनकी टीम अब सिर्फ परफॉर्मेंस पे ध्यान देती है, है ना। लेकिन पहले के टाइम पे जब रिकी पॉन्टिंग कैप्टन थे तो बस उनका काम ही ये होता था स्लिप में खड़े हो जाना, और कीपर और स्लिप स्लिप वालों को आधे पैसे तो इसलिए मिलते थे कि उनको बैट्समैन को परेशान करना है, है ना। अगर कभी आपने क्रिकेट, और उनसे क्या इंस्पायर बहुत होता है, मतलब जब मैं खुद क्रिकेट खेलता था, खेला करता था, तो मतलब स्लिप वाले प्लेयर जो है वो कुछ भी बोल रहे हैं, मजाक उड़ा रहे हैं, है ना, कुछ भी बोलते रहते थे, परेशान, है ना, बैट्समैन को खेलने के लिए सेटल होने नहीं देते थे। तो मेरे को लगता था यार कर क्या रहे हैं, मतलब ये ये कोई काम है क्या, मतलब अपना गेम पे फोकस करो ना। <laughs> तो वो वाली बात है।
ओके, तो लेकिन यहाँ पे जो मिशेल है, न्यूजीलैंड के प्लेयर बहुत अच्छे हैं इसके अंदर, आपने देखे होंगे बहुत ही शांत स्वभाव के हैं, बहुत ही काम है। तो ये फोर्थ न्यूजीलैंड के प्लेयर है जिनको इस अवार्ड से सम्मानित किया। इससे पहले डैनियल विटोरी, मैकलम, विलियमसन, इन सबको भी इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो ये कोई टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के अंदर इंसिडेंट हुआ था, है ना, नॉन स्ट्राइकर एंड के ऊपर से रन लेने से इन्होंने मना कर दिया था क्योंकि बहुत ही हाई प्रेशर चेज गेम था और ओके, तो उसके अंदर इन्होंने काफ़ी अच्छी स्पोर्ट्समैनशिप दिखाई, इसलिए उनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। आगे बात करते हैं फाइनेंशियल एक्सप्रेस को लेकर दोस्तों। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो दुनिया के दोस्तों सबसे बड़ा जो स्पोर्ट्स का अवार्ड है ना, वो लॉरेंस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड है जो कि माना जाता है। तो इस बार के दोस्तों जो अवार्ड के अंदर world breakthrough of the year का जो अवार्ड है, इसके नॉमिनेशन के लिए नीरज चोपड़ा को भी यहाँ पे इलेक्ट किया गया है, तो सेलेक्ट किया गया है, इलेक्ट नहीं किया, सेलेक्ट किया गया है। तो नीरज चोपड़ा को भी नॉमिनेट किया गया है वैसे अभी तो, क्योंकि अवार्ड तो खैर अभी टाइम है मिलने में, है ना, अप्रैल के अंदर अवार्ड के घोषणा की जाएगी, लेकिन नॉमिनेशन के अंदर नीरज चोपड़ा का नाम है। हाँ, नॉमिनेट होना भी दोस्तों हमारे यहाँ से किसी स्पोर्ट्स पर्सन का बहुत बड़ी बात है, क्योंकि कोई रेयरली गिने चुने स्पोर्ट्स पर्सन है मतलब हमारे यहाँ पे, तो नॉमिनेट होना भी बहुत बड़ी बात है, ठीक है। तो अगर आप देखोगे तो लॉरेंस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड की बात करें तो मैन और वुमेन जो वर्ल्ड, और यहाँ पे क्या कोई कोई एक सिंगल गेम नहीं, पूरे वर्ल्ड के स्पोर्ट्स की बात होती है, इसलिए यहाँ पे और भी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। कंट्री दोस्तों यहाँ पे सेविलिया है, यहाँ पे होने वाला है। रॉजर फेडरर दोस्तों सबसे ज़्यादा अवार्ड है जो कि उनको मिला है। लास्ट ईयर बात करें तो नडाल को मिला था स्पोर्ट्समैन का अवार्ड, स्पोर्ट्स वुमेन का ओसाका, टीम का अवार्ड मिला था ब्रायन म्यूनिच, ब्रेक थ्रू के अंदर यहाँ पे पैट्रिक को, कमबैक का मिला था पैरट को, डिसेबिलिटी और एक्शन का अवार्ड किसी को नहीं मिला, मूवमेंट का क्रिस को। उससे पहले 2020 के अंदर सचिन तेंदुलकर को दोस्तों मोमेंट ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला था, मोमेंट ऑफ द डेकेड का, क्योंकि सचिन तेंदुलकर ने जब वर्ल्ड कप जीता था, याद है ना, बहुत खतरनाक लेवल पे है ना। चलो ठीक है, तो उस लेवल पे जिस तरीके से सेरेमनी हुई थी, जो हुआ था, उस उस मूवमेंट को लेकर जो है इस अवार्ड से सम्मानित किया गया। जनसत्ता की बात करें दोस्तों तो जनसत्ता के अंदर जो कुछ इंटरेस्टिंग है तो ये है इंटरेस्टिंग दोस्तों, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के बारे में बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है, पेपर के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है <laughs> लेकिन हाँ आपको स्कीम के बारे में बताऊंगा, इंपॉर्टेंट भी है, लेकिन अभी क्या इंटरेस्टिंग हुआ है वो देखते हैं। तो केंद्र सरकार ने दोस्तों पार्लियामेंट में बताया बताया कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के अंदर पिछले पाँच छः सालों के अंदर टोटल बजट था 683 करोड़ रुपए, उसमें से दोस्तों मार्केटिंग के अंदर ही 401 करोड़ रुपए है जो कि यहाँ पे लगा दिया। और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का जो मेन दोस्तों मोटिव था कि एजुकेट करना गर्ल्स को, बेटियों के एनरोलमेंट को बढ़ाना, है ना, आ, जो सेक्स रेशियो है उसको इम्प्रोवाइज करना, तो उसके ऊपर जो मेजर काम होना चाहिए उसके अंदर तो पैसा कम और मार्केटिंग के अंदर ज़्यादा लगा। डेफिनेटली दोस्तों अगर आपको अवेयरनेस क्रिएट करनी है तो उसके लिए मार्केटिंग करनी भी ज़रूरी है, और मार्केटिंग दोस्तों जो होती है वो टोटल बजट का हमेशा दस परसेंट या बीस परसेंट होती है और मैक्सिमम थर्टी परसेंट। ओके, बाकी जो पैसा होता है वो हमेशा प्रोग्राम में लगाया जाता है। दुनिया के किसी भी ऑर्गेनाइजेशन जो गवर्नमेंट या कोई भी कैंपेन होता है ना, तो उस पर ये होता है कि सेवेंटी परसेंट हमेशा, सिक्सटी परसेंट हमेशा प्रोग्राम पे पैसा लगना चाहिए, बाकी मार्केटिंग के ऊपर आप लगा सकते हो। यहाँ पे उल्टा हो गया है, सिक्सटी परसेंट के आसपास पैसा जो है वो मार्केटिंग के अंदर फूंक दिया। <laughs> और मार्केटिंग में आपको मालूम ही है फोटो आती है, है ना, बड़ी बड़ी। <laughs> तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ बहुत ही अच्छी स्कीम थी दोस्तों, सात साल पहले लॉन्च किया गया दो हज़ार पंद्रह के अंदर, है ना। और नेशनल गर्ल चाइल्ड डे था चौबीस जनवरी, तो उस दिन जो है इसकी शुरुआत करी गई। डब्ल्यूसीडी के द्वारा नेशनल गर्ल चाइल्ड डे की शुरुआत दो हज़ार आठ के अंदर जो कि करी गई थी। ओके, मेन ऑब्जेक्टिव क्या था कि एक तो gender biased sex selective elimination करना है, प्रिवेंशन करना है फीमेल फीटिसाइड का, सर्वाइवल और प्रोटेक्शन के ऊपर काम करना है, एजुकेशन देना है गर्ल चाइल्ड को, और उनके राइट्स को प्रिजर्व करना है और आगे प्रोटेक्ट करके आगे लेके जाना है, ठीक है। और नेशन वाइड कैंपेन भी चलाया गया था सेक्स रेशियो को इम्प्रोवाइज करने को लेकर, सौ सेलेक्ट करे गए डिस्ट्रिक्ट जहाँ पे आगे बढ़ाने की बात करी गई। इसके रिजल्ट क्या रहे? डेफिनेटली दोस्तों रिजल्ट तो खैर ऑब्वियसली बहुत अच्छे रहे, और ये भी एक अच्छी बात है कि एटलीस्ट इतना पैसा खर्च करने के बाद में रिजल्ट तो खैर ठीक ठाक है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन और बेटर हो सकते थे अगर प्रोग्राम में पैसा लगता। <laughs> ऑब्वियस बात है, मतलब ये तो कोई तो सोलह पॉइंट इम्प्रोवाइज है जो कि देखने को मिला है पिछले सात सालों के अंदर। अगर आप देखोगे, मतलब यहाँ पे छः साल का रिकॉर्ड है, दो हज़ार बीस तक का है, तो नौ सौ अट्ठारह है जो कि यहाँ पे सेक्स रेशियो एट बर्थ था, अभी नाइन थर्टी फोर के ऊपर है। Okay, as per the health management information system. Okay, तो काफ़ी जगह पे जैसे कि मुआ करके एक उत्तर प्रदेश में डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पे बहुत ही बुरे हालात थे, सिक्स नाइन्टी फोर से नाइन फिफ्टी वन तक। करनाल के अंदर बुरे हालात थे, महेंद्रगढ़ है, तो यहाँ पे सब जगह पे सेक्स रेशियो जो है वो इम्प्रूव देखने को मिला है, ठीक है गाइस। ठीक है, आगे बात करते हैं अदर इनिशिएटिव दोस्तों गर्ल चिल्ड्रन को लेकर, जैसे कि उज्जवल स्कीम लॉन्च करी गई ट्रैफिकिंग को रोकने के लिए, किशोर हेल्थ कार्ड बनाए गए बच्चों के लिए, है ना, एडोलसेंट गर्ल के लिए स्कीम है, सुकन्या समृद्धि स्कीम है जो कि इंश्योरेंस स्कीम है आगे वाले टाइम के ऊपर, है ना। तो ये सब चीज़ें और भी स्कीम है जो कि लॉन्च करी गई, ठीक है। आगे बात करते हैं द हिंदू को। द हिंदू की बात करें तो दोस्तों फाइनली फाइनली हमने दोस्तों फैसला ले लिया कि इंडियन डिप्लोमेट भी बाइकआउट करेंगे बीजिंग ओलंपिक को। मैं कई दिनों से पहले बोला भी था मैंने कि हमें भी बाइकआउट कर देना चाहिए, तब दुनिया के इतने सारे देश कर रहे हैं, है ना। तो हमें दोस्तों एक ट्रिगर है जो कि मिल गया बाइकआउट करने के लिए, तो वो मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। इसके अलावा दोस्तों हाईकोर्ट ने स्टे लगा दिया हरियाणा गवर्नमेंट के जॉब कोटा को लेकर, जो कि उन्होंने पचहत्तर परसेंट लोकल के लिए बोला था, जिनकी सैलरी तीस हज़ार रुपये से कम की होती है, तो इसके ऊपर स्टे लग गया दोस्तों, इसके बारे में बात करेंगे। और तमिलनाडु के गवर्नर ने रिटर्न कर दिया नीट का बिल है जो कि पास करने के लिए बोला गया था तमिलनाडु के द्वारा, जिसके अंदर बोला गया कि परसेंटेज के बिहाफ के ऊपर हम उनको मेडिकल कॉलेज में एडमिशन देंगे, तो गवर्नर ने इसको लौटा दिया, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे सिद्धू को लेकर है, यहाँ पे एयर ट्रैफिक कंट्रोलर के वर्कलोड को लेकर है, और यहाँ पे टीएमसी को लेकर है, ठीक है। तो ये आपका फ्रंट पेज है।
सबसे पहले बात करें तो दोस्तों आपको मालूम है गलवान वैली के टाइम पे क्लैशेस हुए थे, बहुत सारे आ, हमारे जवान भी जो है शहीद हो गए थे और चाइना ने तो बताया भी नहीं थे कितने जवान शहीद हुए, जबकि चाइना के तो कम से कम डबल हुए थे। बाद में जाके जो है उन्होंने बताया कि हाँ हमारे भी कुछ जवान हुए थे, वो तो डेफिनेटली होने ही थे, मतलब है ना, क्योंकि देखो क्या होता है कि इंडियन आर्मी नंबर में चाइनीज से कम है, लेकिन जो मोटिवेशन और जो ट्रेनिंग जो है ना वो इंडियन आर्मी के नेक्स्ट लेवल की होती है, है ना। चाइनीज़ क्या है कि उनके अंदर ना तो इतनी देशभक्ति होती है, ना इतने आ, ना उनको कोई रियल टाइम एक्सपीरियंसेस होते हैं इस। ओके, हमारी आर्मी ट्रेंड बहुत ज़्यादा है, ट्रेनिंग बहुत ज़्यादा है। ओके, तो अगर हाथों से भी लड़ने की ज़रूरत पड़ती है ना तो बहुत ज़्यादा एडवांटेज है इंडियन आर्मी को कंपैरेटिवली। ओके, चलिए, तो ये हुआ था आपको मालूम है गलवान वैली वाला इंसिडेंट जिसके अंदर पीएलए के सोल्जर्स काफ़ी सारे इन्वॉल्व थे। तो उसके अंदर दोस्तों जो हेड था ना उस टाइम पे गलवान वैली इंसिडेंट के टाइम पे, वो इस बार दोस्तों क्या बना दिया गया है, टॉर्च बियरर है जो कि बना दिया गया विंटर ओलंपिक्स के अंदर। ये बहुत ही अजीब बात है और ये दोस्तों एक ट्रिगर के लिए बहुत था। और चाइना ने दोस्तों पीएलए के जो सोल्जर को इन्वॉल्व किया है ना, गलवान वैली वाले क्लैश वाले आदमी को बीजिंग ओलंपिक के अंदर इन्वॉल्व किया, तो इसके वजह से हमने क्या किया, डिप्लोमेटिक बाइकॉट है हमने भी यहाँ पे कर दिया है। दूरदर्शन दोस्तों किसी भी प्रकार की कोई भी ओपनिंग या क्लोजिंग सेरेमनी नहीं दिखाएगा। हमारे एकमात्र एथलीट है जो कि यहाँ पे पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जिनका नाम है आरिफ खान। ठीक है, एक ही प्लेयर है जो कि विंटर ओलंपिक में पार्टिसिपेट है जो कि कर पाए हैं। ओके, वो है आरिफ खान। तो होपफुली इनकी भी परफॉर्मेंस अच्छी रहे। हालांकि खैर जीतने का तो खैर दूर दूर तक कोई चांस नहीं, लेकिन हाँ अगर टॉप थर्टी में भी आ जाए तो भी हमारे लिए अचीवमेंट होगा, है ना, क्योंकि इतने ऑब्वियस बात आपको मालूम है हमारे यहाँ पे वैसे ही समर ओलंपिक की फैसिलिटीज़ नहीं है, विंटर ओलंपिक की फैसिलिटी कहाँ से होगी। ओके, तो ये वाली बात है। और बारह सौ रनर है जो कि यहाँ पे टोटल पार्टिसिपेट करेंगे बीजिंग के अंदर और ये सब। तो अगर आप अभी तक देखोगे दोस्तों तो हमने तो जो बाइकआउट किया है वो चाइनीज़ है ना, पॉलिटाइज किया है उन्होंने इस गेम को। ओके, जो फील्डिंग गलवान पीएलए कमांडर था उसको यहाँ पे इन्वॉल्व किया है, इसकी वजह से किया। इसके अलावा UK, US, Canada, Australia, Japan, New Zealand, Lithuania, Latvia, Estonia, Belgium, Netherland, Denmark, check Republic, इन सब ने दोस्तों जो बाइकआउट किया है वो किसके ह्यूमन राइट की वजह से किया है। ऑस्ट्रिया, स्वीडन ने दोस्तों कोविड नाइन्टीन के प्रोटोकॉल की वजह से किया है। तो इतने सारे डिप्लोमेटिक बाइकआउट है जो कि चाइना के अंदर इस बार देखने को मिले हैं। प्रदीप कुमार रावत है जो कि नेक्स्ट वीक के अंदर इंडियन एम्बेसडर जो है वो चाइना के बनने वाले हैं। अगर मैं विंटर ओलंपिक्स की बात करूं तो आप देख सकते हो दुनिया में सबसे नंबर वन के ऊपर है नॉर्वे। आज तक 368 मेडल है जो कि नॉर्वे ने जीते हैं, फिर है यूएसए, फिर है जर्मनी, सोवियत यूनियन तो जा चुका है। तो ये दुनिया के टॉप कंट्रीज है विंटर ओलंपिक के अंदर। दो हज़ार अट्ठारह का हुआ था साउथ कोरिया के अंदर, अभी हो रहा है बीजिंग के अंदर, दो हज़ार बाईस का छब्बीस में होगा कहाँ पे, मिलान इटली के अंदर है जो कि इसको करवाया जाएगा, कॉर्टिना और मिलान के अंदर।
ठीक है गाइस, आगे बात करते हैं। अगर आप विंटर ओलंपिक देखोगे तो आप देख सकते हो जो नॉर्दर्न कंट्रीज है जहाँ पे ठंड बहुत ज़्यादा पड़ती है, है ना, वहीं पर ही आपको ये इवेंट है जो कि होते हुए मिलेगा, है ना। सदर्न पार्ट में तो ये इवेंट हुआ ही नहीं है आज तक, एक बार भी नहीं हुआ। ओके चलिए, तो ये सारी लोकेशंस है, मतलब ये विंटर ओलंपिक्स की, ये 2022 का और ये 2018 का, और ये होगा इटली का आ गया, ये रहा 26 में होगा यहाँ पे, ठीक है। चलिए, और हमने दोस्तों जो पार्टिसिपेशन स्टार्ट किया था वो 1900 से स्टार्ट कर दिया था ओलंपिक के अंदर, तो पार्टिसिपेशन 1900 से। विंटर ओलंपिक दोस्तों हम 1964 से जो है वो अटेंड कर रहे हैं, और उसके बाद 1988 से हमेशा हम लोग कहीं ना कहीं पार्टिसिपेट कर रहे हैं। टोटल समर ओलंपिक गेम्स में तो हमने 35 मेडल जीते, लेकिन विंटर ओलंपिक्स में अभी तक हम लोग एक भी मेडल है जो कि नहीं जीत पाए हैं। ओके चलिए, ये देख सकते हो आप, हमारे एक दो एथलीट है जो कि पार्टिसिपेट कर पाते हैं। अगर मैं बात करूँ तो एथलीट का पार्टिसिपेशन अगर आप देखोगे तो एक एक दो दो एथलीट है ना। 2018 के अंदर दोस्तों दो एथलीट ने पार्टिसिपेट किया। ऐसा नहीं कि हम लोग पार्टिसिपेट करना नहीं चाहते, एक्चुअली के अंदर क्या हमारे परफॉर्मेंस इतनी अच्छी नहीं होती तो हम लोग क्या नहीं कर पाते, इनके बेंचमार्क को जो है ना पार्टिसिपेशन वाले बेंचमार्क को क्रॉस नहीं कर पाते, ठीक है। चलिए, तो ये देख सकते हो यहाँ पे अभी तक हमारा कोई भी खाता है जो कि नहीं खुला है। आगे बात करते हैं पेज नंबर 3 की तरफ। तो यहाँ पे जो आज के न्यूज़पेपर के लिए हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है वो हम लोग बात करेंगे किसको लेकर, भीमसेन जोशी को लेकर। तो 100 साल हो चुके हैं दोस्तों पंडित भीमसेन जोशी के बर्थडे को, और बहुत ही बहुत ही अमेजिंग दोस्तों म्यूजिशियन, बहुत ही अमेजिंग वोकलिस्ट, मतलब हमारे देश ने ऐसे ऐसे क्लासिकल म्यूजिशियन पैदा किए ना, मतलब दुनिया को दिए ना, बहुत ही अमेजिंग लेवल के। अगर आपने कभी, ठीक है, कभी नहीं सुने कभी तो सुनना कभी पंडित भीमसेन जोशी। तो 100वीं बर्थ एनिवर्सरी दोस्तों 4 फरवरी को जो है वो देखने, 4 फरवरी को होती है, और कई सारे यंगस्टर जो कि म्यूजिक के लिए पैशनेट होते हैं उनके लिए बहुत बड़ा सोर्स है इंस्पिरेशन का, ठीक है। तो यहाँ पे ओके, तो 100 साल है जो कि इनको हो चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो 4 फरवरी 1922 को कर्नाटका के अंदर इनका जन्म हुआ। पुणे के अंदर अभी 2011 के अंदर ही जो है इनकी डेथ है जो कि देखने को मिली थी। ओके, पद्मश्री, पद्म भूषण, संगीत नाटक अकादमी, पद्म विभूषण, भारत रत्ना, सारे अवार्ड है जो कि इनको मिल चुके हैं। कायल म्यूजिक की एक फॉर्म है दोस्तों जिसके अंदर है ना, उसके ये ज़बरदस्त वोकलिस्ट है जो कि हुआ करते थे कर्नाटका से हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक के, है ना। और ठीक है, कौन से किराना घरा, घराना जो है ना उससे ये बिलोंग किया करते थे। मतलब पूरी दुनिया में इन्होंने 94 से लेकर 1982 के बीच में है ना पूरी दुनिया के अंदर म्यूजिक कॉन्सर्ट करें, इटली, फ्रांस, कनाडा, यूएसए, पूरी दुनिया के अंदर, है ना। मतलब न्यूयॉर्क सिटी के अंदर मेरे ख्याल से शायद पहले म्यूजिशियन थे जिनको बुलाया गया था उस ज़माने में, आज से 50 साल पहले। मतलब सोचो उस ज़माने में इंडियन म्यूजिशियन को बुला के परफॉर्म कितनी बड़ी बात है। तो इनके काम की वजह से 2008 के अंदर इनको हाईएस्ट सिविलियन ऑनर भी दिया गया। ओके चलिए, ये देख सकते हो आप। चलिए आगे बात करते हैं पेज नंबर सात को लेकर। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो कई सारे लोगों ने गेट 2022 को कैंसिल करने के लिए बोला था, सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया। ठीक है, चंद्रयान तृतीय के बारे में बात करेंगे तो इंडिया ने दोस्तों प्लान किया है कि हम लोग चंद्रयान थ्री जो मिशन है वो अगस्त के अंदर है जो कि लेके जाने वाला है। जितेंद्र सिंह जी के द्वारा लोकसभा में इंफॉर्मेशन दी गई। चंद्रयान टू के टाइम पे आप सभी को मालूम है दोस्तों कि हमारा जो ठीक है जो रोवर था प्रज्ञान, वो सक्सेसफुली जो है वो सरफेस ऑफ द मून तक नहीं पहुंच पाया था, है ना। ठीक है, तो ये वाली बात थी। तो G S L V mark three से जो है हम लोग लॉन्च है जो कि करने वाले हैं, और हम लोग अगर लास्ट टाइम हो जाता तो दुनिया में पहले कंट्री बन जाते जिसने सक्सेसफुली पहली बार में जो है रोवर मून के ऊपर उतारा, लेकिन इस बार जो है हम लोग इसको उतारने में सक्सेसफुल हो जाएंगे। ठीक है गाइस, तो दिसंबर 19 मिशन है जो कि टोटल प्लान करे गए हैं और तेरह हज़ार करोड़ रुपए का अलॉटमेंट इस बार फाइनेंशियल के अंदर बजट के अंदर भी किया गया है। एक हज़ार करोड़ ज़्यादा है प्रीवियस ईयर से। ओके, चलिए आगे बात करते हैं। नेक्स्ट है पेज नंबर ग्यारह दोस्तों, यहाँ पे आईएसआईएस के बारे में बात करेंगे। यूएसए ने दोस्तों एक और बड़ा अचीवमेंट किया। आईएसआईएस का जो लीडर है इस्लामिक स्टेट का अबू इब्राहिम को दोस्तों दुनिया से टाटा बाय बाय कर दिया। काउंटर टेररिज्म ऑपरेशन कहाँ पे, साउथ वेस्टर्न सीरिया के अंदर है जो कि ये किया, और बाइडन के द्वारा ऑफिशियल अनाउंसमेंट भी जो है यहाँ पे कर दिया गया है। ठीक है, तो ये काफी बड़ी जीत है जो कि बताई जा रही है। हालांकि खैर आईएसआईएस अपना ग्राउंड जो है वो धीरे धीरे खोता जा रहा है और यूएसए अपना ग्राउंड जो है वो सीरिया और बाकी आसपास के एरिया में बढ़ाता जा रहा है। ओके, तो ये चीज़ें जो कि अभी रिसेंटली यहाँ पे देखने को मिली है। आगे बात करते हैं फाइनेंशियल एक्सप्रेस को लेकर दोस्तों, तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो सबसे पहले आई डबल बी आई के जो नए चेयरमैन है जिनका नाम है Ravi Mittal, former sports secretary Ravi Mittal जो है वो चेयरपर्सन I double B I के जो है वो रिसेंटली बने और पाँच साल का टेन्योर, सिक्सटी फाइव ईयर जो भी पहले होगा वो इनका टेन्योर होगा। ओके, चलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं दो हज़ार सोलह के अंदर ही दोस्तों आई डबल बी आई का फॉर्मेशन किया गया। ये काम क्या करता है कि इंसॉल्वेंसी या बैंक्रप्सी का को कोई भी कंपनी जो है ना अगर बैंकरप्ट हो गई है, इंसॉल्वेंसी के लेवल तक पहुंच गई है तो उसको जल्दी से वाइंड अप करवाना, अगर कोई पैसे निकलते हैं तो निकलवाना, ओके, अगर एक्विजिशन हो सकता है, मर्जर हो सकता है तो कुछ और रास्ते निकालना, तो ये सारे काम है इसके। ठीक है गाइस, और कोई केसेस होते हैं जो इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी के, वो सारे के सारे यही देखते हैं। चेयरपर्सन मैंने आपको बता दिया, minister of law and justice के अंदर है, दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। इसके अलावा सत्येंद्र प्रकाश जो कि प्रिंसिपल डायरेक्टर है, जनरल है, bureau of outreach and communication के, बीओसी के, उनको अवार्ड मिला है, नेशनल अवार्ड मिला है, इलेक्शन कमीशन के द्वारा दिया गया है for rising electoral participation, electoral participation को इंप्रूव करने को लेकर नेशनल वोटर्स डे के ऊपर दोस्तों ये अनाउंसमेंट है जो कि किया गया था हमारे लॉ मिनिस्टर है किरेन रिजिजू उनके द्वारा। ओके, चलिए आगे बात करते हैं जो कि है मेटा को लेकर। दोस्तों कल बहुत बड़ा काम हुआ अमेरिका के इतिहास के अंदर। दोस्तों अमेरिका के अंदर कल क्या हुआ कि उनका स्टॉक मार्केट जो है वो बहुत नीचे गिरा। ओके, जिसके अंदर जो फेसबुक कंपनी है मेटा, जिसका नया नाम है, उसके वो वो उसके तो खैर बहुत ही हालत ख़राब हो गए। मार्केट हिस्ट्री के अंदर बिगेस्ट वाइप आउट है जो कि देखने को मिला, 200 बिलियन डॉलर है जो कि गायब हो गए दोस्तों मेटा के, मतलब 20% डिक्लाइन है मेटा के <clears throat> जो कि देखने को मिली मार्केट वैल्यू के अंदर। मतलब 20% डिक्लाइन जो मेटा में देखने को मिली है वो एस एन पी 500 की 450 कंपनियों की मार्केट वैल्यू से भी ज़्यादा है। मतलब रिलायंस की आज मार्केट वैल्यू कितनी है, डेढ़ सौ दो सौ बिलियन डॉलर के आसपास है ना। तो ये मान के चलो कि एक रिलायंस कंपनी डूब गई कल अमेरिका के अंदर। <laughs> ये समझ, ये इस तरीके से समझो इस बात को। 200 बिलियन डॉलर कितने होते हैं उसकी वैल्यू समझाने के लिए बता रहा हूँ कि आज ये समझो कि रिलायंस जो है, टोटल रिलायंस की बात कर रहा हूँ, आर आई एल है ना, टोटल सारे रिलायंस की कंपनी मिलाकर जो है ना डेढ़ सौ दो सौ बिलियन डॉलर, जियो वीओ सब मिला लिया मैंने। तो अगर मान लो कल के दिन ये कंपनी वाइप आउट हो जाए, भगवान ना करे कभी ऐसा हो, <laughs> जियो बाबा के बिना कैसे जिएगा देश, हमारे अंबानी देश चला रहे हैं तो। लेकिन जो वैल्यू है ना, उतनी वैल्यू दोस्तों कल फेसबुक की डाउन हो गई, ये बहुत बड़ी बात है। आप देख सकते हो 231 बिलियन डॉलर वाइप आउट हो गए। इसी तरीके से लास्ट ईयर 2020 के अंदर एप्पल के 180 बिलियन डॉलर डाउन हुए थे। माइक्रोसॉफ्ट कंपनी बहुत बड़ी है ना एक्चुअली के अंदर यार, कंपनी बहुत बड़ी है, एक ट्रिलियन डॉलर की कंपनी है, तो उसमें से 15-20% जो है वो डाउन आ गया। डाउन आया क्यों है? आने का दोस्तों जुकरबर्ग की खुद की वेल्थ में इकतीस बिलियन डॉलर जो है वो चले गए, इकतीस बिलियन डॉलर। <laughs> सोचिए एक बिलियन डॉलर कितना होता है, 7,000 करोड़ रुपए, 31 से मल्टीप्लाई करो, इतना नुकसान है जुक-, जुकरबर्ग को खुद को हो गया। <laughs> समझ रहे हो, इतना पैसा खुद का चला गया। चलिए इसके अलावा दोस्तों पहली बार ऐसा हुआ है कि फेसबुक के डेली यूजर जो है ना वो कम हुए हैं। आपको पता है पूरी दुनिया में 7 बिलियन लोग रहते हैं, है ना। फेसबुक यूज करने वाले पता है पूरी दुनिया में, इंटरनेट यूज करने वाले, तो ये वर्ल्ड की एक तरीके से पॉपुलेशन है, 8 बिलियन के आसपास हो गई, 7 बिलियन मान के चलो, सात साढ़े सात बिलियन के आसपास है। इंटरनेट यूज करने वाले दुनिया में 4 बिलियन लोग जिनके पास इंटरनेट अवेलेबल है। आज भी 40% लोगों के पास इंटरनेट नहीं है पूरी दुनिया में। 4 बिलियन में से दोस्तों नियर बाय नियर बाय 2 बिलियन लोग हैं दुनिया में जो कि फेसबुक काम में लेते हैं। यानी कि आप ये मान सकते हो कि दु-, वर-, पूरी दुनिया का एक चौथा एरिया में फेसबुक पहुंच चुका है। ओके, तो एक्टिव यूजर, जो एक्टिव यूजर के बारे में बात कर रहे हैं, डाउनलोड तो पता नहीं कितने ने कर रखा होगा, हम लोग बात कर रहे हैं ग्लोबली एक्टिव यूजर की। तो अभी लास्ट क्वार्टर में थे 1.9 बिलियन, इस बार दोस्तों कितना है 1.29 बिलियन। तो ये जो डाउन, ये जो लॉस है ना हुआ है फेसबुक को अपने यूजर में, उसके वजह से दोस्तों स्टॉक मार्केट में उसकी प्रा-, उसका वैल्यू गिर गया है। समझ गए? मतलब सोचो कितनी बड़ी बात है, एक क्वार्टर के अंदर इन्होंने परफॉर्म नहीं किया, यूजर नहीं बढ़ाए तो कंपनी डाउन चले गई। जबकि इनको बहुत स्टिफ कंपटीशन देखने को मिल रहा है टिकटॉक से, गूगल के यूट्यूब से, है ना। गूगल ने भी आजकल आपको मालूम है यूट्यूब ने रील्स बनाना चालू कर दिया है, तो कंपटीशन बढ़ चुका है। इसके अलावा एप्पल का जो प्राइवेसी चेंजेस किया उसने ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर, ओके, तो फेसबुक ऐड चलाना, ब्रांड करना इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, वो भी मुश्किल हो गया है।
है ना। तो ये सब की वजह से तो आप देख सकते हो फेसबुक ने रिपोर्ट किए थे 2.91 बिलियन एक्टिव यूजर फोर्थ क्वार्टर के अंदर, और कोई ग्रोथ देखने को नहीं मिली। तो अगर ग्रोथ नहीं हुई किसी भी कंपनी की तो उस कंपनी की हालत खराब है। तो आप सोच सकते हो ना, इतनी बड़ी कंपनी होने के बाद में भी <laughs> जुकरबर्ग के ऊपर इतना प्रेशर है कि यूजर इसको बढ़ाने ही पड़ेंगे, अदरवाइज क्या होगा, ये हालात होंगे मार्केट के अंदर, है ना। और कई लोगों के द्वारा तो ये भी बोल दिया गया कि कंपनी का डिक्लाइन स्टार्ट हो चुका है, अब अब जो है वो फेसबुक नीचे जाना स्टार्ट हो चुका है, कई लोगों के द्वारा ये भी बोला गया है। और ये लेकिन जुकरबर्ग दोस्तों बहुत ही ज़्यादा विजनरी आदमी है, आने वाले दस साल के बारे में सोच रहा है बंदा। जब ये क्या करेगा, फेसबुक को मेटा के ऊपर ले जाएगा और आपको इंटरेक्शन, अभी तो आप चैटिंग के ऊपर करते हो, फिर आपको सामने बैठ के we are we are boxes देके एकदम सामने बैठ के आपको चैटिंग करवाएगा, बात करवाएगा एकदम, दोनों मिलके आप आमने सामने बैठ के कॉफ़ी पी रहे होंगे और आप दोनों को ऐसा लग रहा होगा कि दोनों आप आमने सामने बैठे हो, लेकिन ऐसा नहीं होगा रियलिटी के अंदर, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं, नेक्स्ट चलते हैं जो कि ई पासपोर्ट को लेकर है। तो ई पासपोर्ट के अंदर दोस्तों गवर्नमेंट ने बोला है कि हम रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन चिप है जो कि काम में लेंगे, जिससे क्या होगा कि सारी इन्फॉर्मेशन है जो कि उसके अंदर एनकोडेड होगी। ओके, आपको मालूम है अभी बजट के अंदर ई पासपोर्ट के बारे में बोला गया है, तो 2022 में ई पासपोर्ट है जो कि मिल जाएगा और उसके अंदर सारी इन्फॉर्मेशन है जो कि पासपोर्ट की और आपकी सबकी जो है वो अवेलेबल होगी। ट्रैवल डॉक्यूमेंट होगा यूएन के द्वारा दोस्तों, एक स्टैंडर्ड ट्रैवल डॉक्यूमेंट है जो कि पासपोर्ट को माना गया है, आपको मालूम है। इंटरनेशनल सिविल ऑर्गेनाइजेशन जो सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन है, एक स्पेशलाइज एजेंसी है, वो इसके ऊपर काम करती है, ठीक है। तो फिर क्या होगा, पासपोर्ट खोने वाला जो इश्यूज है वो कम हो जाएंगे। आगे बात करें जनसत्ता की दोस्तों, तो यहाँ पे आप देख सकते हो निजी क्षेत्र में 75% स्थानीय आरक्षण नहीं। तो कोर्ट ने दोस्तों हरियाणा सरकार को एक बहुत बड़ा फैसला दिया। देखो मुद्दा क्या था, हरियाणा गवर्नमेंट दोस्तों एक दिन रात को जागती है और ये बोलती है कि जो भी कंपनी हमारे स्टेट में काम कर रही है, जो भी नौकरी तीस हज़ार या तीस हज़ार की कम की है, उसमें 75% लोकल लोगों को जॉब मिलेगी। अब कंपनियों की हालत ख़राब हो गई क्योंकि इनको चाहिए टैलेंट। एक, एक प्राइवेट सेक्टर ही तो ऐसा है जहाँ पे रिजर्वेशन नहीं है, जहाँ पे टैलेंट के नाम पे आपको जॉब मिलती है, जहाँ पे आपके वर्क स्किल्स को लेकर जॉब मिलती है, आपके है ना एक्सपीरियंस को लेकर जॉब मिलती है। तो कंपनियों की हो गई हालत ख़राब कि अब ये लोग कहाँ से ढूंढेंगे हम लोग, है ना, लोकल लोग जिनको इतना कुछ आता है। तो यहाँ पे फरीदाबाद का जो इंडस्ट्रियल एसोसिएशन है, फरीदाबाद इंडस्ट्रियल एसोसिएशन कहाँ पहुँच गया, कोर्ट के अंदर पहुँच गया, ये बोल के कि रातों रात हम लोग कहाँ से ढूंढे इतने लोग। या तो सरकार ये गलती करती कि पहले एक साल पहले एक साल का के अंदर स्किल डेवलपमेंट कोर्सेज जो है ना वो इंडस्ट्री के साथ में मिलकर चलाती। अगर मैं इनके सीएम की जगह होता तो मैं क्या करता, मैं एक साल का प्रोग्राम लेके आता पहले, ये आइडेंटिफाई करता कि कौन-कौन सी ऐसे जॉब्स है तीस हज़ार से लोअर जहाँ पे सारी इंडस्ट्रीज़ के अंदर देखने को मिलती है और उन इंडस्ट्री में कौन सी स्किल देखने को मिलती है। वो स्किल में क्या करता, हरियाणा के पूरे यूथ को सिखाता with the participation of the public private partnership, partnership, क्योंकि इंडस्ट्री के लोग और गवर्नमेंट दोनों मिलकर इस प्रोग्राम को चलाती ताकि गवर्नमेंट की भी लोकल लोगों को जॉब देने की रिक्वायरमेंट पूरी हो जाए और इंडस्ट्री का स्किल डेवलपमेंट भी हो जाए जो उनको चाहिए। और इनफैक्ट एक स्टेप आगे ही इसके ऊपर चलाते हैं। तो क्या होता, हरियाणा के अंदर लोकल लोग भी बढ़िया एक स्टेप ऊपर ही पहुंचते, है ना, स्किल डेवलपमेंट होता, जॉब मिल जाती और इंडस्ट्री की डिमांड भी पूरी हो जाती और ये काम ईजिली हो जाता। अब क्या हो गया, ये कोर्ट में चला गया, लागू ही नहीं होगा अब ये। अब क्या हो गया, प्राइवेट और पब्लिक के बीच में, पब्लिक मतलब सरकार और पब्लिक प्राइवेट दोनों के बीच में लड़ाई हो गई है। अब ये चीज़ सरकार तो बोलेगी इंप्लीमेंट करो, इंप्लीमेंट करो, और प्राइवेट वाले बोलेंगे नहीं हम नहीं करेंगे, हम नहीं करेंगे, और कोर्ट के अंदर ये मामला चलता रहेगा। एक दो साल के अंदर दूसरी सरकार आ जाएगी और ये मामला पेंडिंग का पेंडिंग रह जाएगा। ठीक है, तो वही बात है। मतलब एक और बहुत ही इंस्पिरेशन वाली बात बताता हूँ आपको नवाजुद्दीन सिद्दीकी को लेकर, है ना। आपको मालूम है बहुत ही अमेजिंग आदमी। आज के टाइम पे, प्रेजेंट के टाइम पे अगर आपको सक्सेस देखनी है, अगर आपको जेन्युइनली अगर आपको देखना ना कि किसी आदमी को किस तरीके से स्ट्रगल करते हुए सक्सेस तक पहुंचता है अपने जिद के ऊपर, तो नवाजुद्दीन सिद्दीकी एक बहुत परफेक्ट एग्जाम्पल है, है ना। हमारे से इससे पहले शाहरुख खान एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल थे। आपने देखा ये 1999 के अंदर सरफरोश मूवी के अंदर एक आतंकवादी का रोल होता है, छोटी सा रोल होता है जिसमें बस एक दो चाटे खाने का रोल होता है। उसके बाद में आपने मुन्ना भाई एमबीबीएस में देखा होगा, है ना, दो चाटे खाने का रोल वहाँ पे मिला। और आज करते करते दोस्तों 23 साल के अंदर जो है मुंबई के अंदर नवाजुद्दीन सिद्दीकी ने खुद का घर है, खुद का बंगला है जो कि बनाया, और उसका नाम पता है क्या रखा है? नवाब। सोचिए 23 साल है जो कि खुद का घर बनाने के अंदर लग गए, किसको? नवाजुद्दीन सिद्दीकी को अपना काम करते करते। मतलब कहाँ आप लोग एक महीने, छः महीने, दो साल की प्रिपरेशन के अंदर हताश हो जाते हो, निराश हो जाते हो, हाथ खड़े करते हो, रोने लगते हो, परेशान होने लगते हो, है ना। और कहाँ जिस आदमी को जो चाहिए होता है ना वो करके ही रहता है। सोचो 23 साल के स्ट्रगल के अंदर बंदे ने अपना घर है जो कि बनाया, सोचो कितनी बड़ी बात है और कितना लॉन्ग स्ट्रगल किया और आज कहाँ से कहाँ पर है, है ना। ये देखा होगा आपने ये रोल, ओके, मुन्ना भाई एमबीबीएस करने, नवाजुद्दीन सिद्दीकी है ये, ये सरफरोश के अंदर, है ना। तो यार जिसको जो चाहिए होता है वो पाके रहता है, जिसको जो काम करना होता है वो करके रहता है। तो ये, ये रियल लाइफ, मैं कोई आपको रावण की या कोई कुंभकर्ण की या फिर मैं कोई आपको राम की कोई स्टोरी नहीं बता रहा हूँ जो कि आपने भी नहीं देखे, मैंने भी नहीं देखे, है ना, हमने सिर्फ पढ़े हैं जिनके बारे में हमने सुना है। मैं आपको रियल बता रहा हूँ। आपने मुन्ना भाई एमबीबीएस मूवी भी देखी है, आपने सरफरोश भी देखी है, आपने इस बंदे का स्ट्रगल पूरा देखा है, आपके आंखों के सामने स्ट्रगल है इसका कि कितना छोटा सा रोल था और कहाँ से कहाँ पहुँच गया है, समझ रहे हो। और बंदे ने खुद का घर लिया है जिसका नाम भी बहुत ही ज़बरदस्त है, नवाब नाम है जो कि रखा है, है ना। जहाँ जन्नत है, मन्नत है, तो आप मुंबई के अंदर आपको एक नवाब भी देखने को मिलेगा। ओके, चलिए आगे बात करते हैं कोल गैसिफिकेशन को लेकर। तो दिल्ली बेस्ड एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है centre for science and environment, उन्होंने बोला है कि यूनियन गवर्नमेंट के अंदर अभी अनाउंसमेंट हुआ है ना बजट के अंदर, तो इसमें क्या हो रहा है, बोला है कि सरकार के द्वारा कोल गैसिफिकेशन की बात करी गई है। चार पायलट प्रोजेक्ट है जो कि चलाने के लिए बोले हैं जिसमें कोल को कन्वर्ट किया जाएगा, ओके, इंडस्ट्री के रिक्वायरमेंट के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे इस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा बोला गया है कि कोल गैसिफिकेशन है ना, ये दोस्तों क्लाइमेट फ्रेंडली बिल्कुल भी नहीं है। ओके, तो ये इसको अवॉइड करने की ज़रूरत है, आगे बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे बोला है कि इनके द्वारा जो प्रोसेस है कोल गैसिफिकेशन का is not attractive from a climate change point of view. Okay, तो ये ज़्यादा अट्रैक्टिव जो है वो नहीं है अगर हम लोग बात करें तो। तो coal gasification is process in which coal is partially oxidise with air. Coal को क्या करते हैं, पार्शियली ऑक्सीडाइज करते हैं एयर ऑक्सीजन के साथ में, स्टेम कार्बन ऑक्साइड के साथ में, फ्यूल गैस प्रिपेयर करने को लेकर, और उसको पाइपलाइन के बजाय है ना डायरेक्टली यूज किया जाता है। ओके, इसको अंडरग्राउंड कोल गैसिफिकेशन भी एक प्रोसेस है। हालांकि अगर मैं बात करूं, देखो इसके अंदर क्या दो पैरामीटर्स है। अगर आप डेफिनेटली आप बोलोगे कि भाई रेन्यूएबल एनर्जी से कंपेयर करोगे तो ऑब्वियसली भाई रेन्यूएबल एनर्जी है जो अपने सोलर है, विंड है, उतना तो खैर बेनिफिशियल नहीं है। लेकिन हाँ, जब आप डायरेक्टली दोस्तों है ना एनर्जी प्रोड्यूस करते हो कोल से, तो उससे तो खैर एक स्टेप बेटर ही है। तो समवेयर मैं इसको क्या, मैं तो खैर इसको कहीं ना कहीं मिडिल के अंदर है जो कि रखना पसंद करूंगा। बाकी centre for science and environment के द्वारा ये इनका बात है जो कि यहाँ पे कही गई है, ठीक है। तो यहाँ पे इसी के कुल मिला के कोल गैसिफिकेशन क्या होता है इसके बारे में बात करी गई है, क्योंकि पेपर में आपसे पूछेंगे, क्योंकि इसके बारे में बजट के अंदर बात हुई है कि कोल गैसिफिकेशन एक प्रोसेस है जिसके अंदर कोल पार्शियली ऑक्सीडाइज किया जाता है एयर, ऑक्सीजन, कार्बन के साथ में, ठीक है, एक फ्यूल गैस को बनाने को लेकर। उसके बाद में उस गैस को काम में लिया जाता है, ठीक है, नेचुरल गैस की तरह नहीं लिया जाता। चलिए, तो अंडरग्राउंड कोल गैसिफिकेशन भी इसको कहते हैं। ये टेक्निक है जिसके अंदर कोल को डायरेक्टली गैस के अंदर कन्वर्ट किया जाता है, है ना। और सिंग गैस इट प्रोड्यूसेस, ये क्या प्रोड्यूस करती है, सिंग, है ना, सिंग गैस है जो कि प्रोड्यूस करती है। और ये मिक्सचर है मीथेन का, कार्बन मोनोक्साइड का, हाइड्रोजन का, कार्बन डाइऑक्साइड का, वाटर वेपर का। फर्टिलाइजर के लिए, फ्यूल के लिए कई जगह पे इसको काम में लिया जा सकता है, ठीक है। चलिए, है ना, सिन गैस, तो पेपर में आपसे सिन गैस के बारे में पूछेंगे। टिपिकली आपको स्टील जो कंपनीज है ना वो कुकिंग कोल है जो कि काम में लेती है मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के लिए, और ज़्यादातर इसको इंपोर्ट करवाया जाता है, बहुत ही एक्सपेंसिव होती है। तो उसका अल्टरनेटिव निकालने की कोशिश करी जा रही है कॉस्ट को कर कर करके कि भाई सिंग गैस जो है ना उसको हम लोग क्या करें, स्टील इंडस्ट्री के अंदर काम में लें और कॉस्ट कटिंग करें, ठीक है। इसके अंदर प्रेशर देख सकते हो, एक्सट्रीम कंडीशन के अंदर इसको बनाया जाता है कोल गैसिफिकेशन प्रोसेस को, है ना। आने वाला टाइम जो है वो हाइड्रोजन इकोनॉमी का है, आप सभी को मालूम है हाइड्रोजन एक कमर्शियल फ्यूल है जो कि आने वाले टाइम पे काम में लिया जाएगा। जीरो कार्बन फ्यूल है, अल्टरनेटिव माना जाता है दोस्तों, क्लीन एनर्जी के तौर पर हाइड्रोजन फ्यूल को माना जाता है। तो आने वाले टाइम पे आपको यही देखने को मिलेगा। 1970 के अंदर इसके बारे में बोल दिया गया था जॉन के द्वारा, ओके।
आगे बात करते हैं dilution of Lokayukta powers in Kerala. तो केरला के अंदर दोस्तों एक और जो है अभी जो एक मुद्दा है जो कि देखने को मिला, केरला गवर्नमेंट ने दोस्तों प्रपोज किया है केरला लोकायुक्त एक्ट 1999 को चेंज करने को लेकर, जिसकी वजह से उनको काफ़ी क्रिटिसिज्म जो है वो झेलने को मिल रहा है। एक्चुअली के अंदर क्या हो रहा है कि केरला गवर्नमेंट क्या चाहती है कि केरला लोकायुक्त की पावर को हम लोग रिड्यूस कर दें। अब वैसे अगर जेनुअनली बात करूँ तो लोकायुक्त और लोकपाल लोकपाल दोनों के पास में वैसे कोई पावर नहीं है। हमारे यहाँ पे दोस्तों अन्ना हजारे का इतना बड़ा मूवमेंट हुआ है ना, इतना कुछ हुआ, लेकिन गोली देके, दो मीठी सी गोली देके अन्ना हजारे जी को घर पे बिठा दिया गया है ना, आज तक वो घर पे बैठे हुए हैं। और जो लोकपाल आना था, जो लोकायुक्त आना था, वो आया नहीं, करप्शन कम हुआ नहीं, करप्शन बल्कि कम होने के बजाय बढ़ और गया। वो आपको करप्शन परसेप्शन इंडेक्स रिपोर्ट के अंदर देखने को मिलता है। ओके, और जो पावर देनी थी वो मिली नहीं, है ना, एक बस थ्योरेटिकली जो है वो बना के रख दिया। अब ऑलरेडी बेचारे के पास में बहुत लिमिटिंग पावर है, केरला गवर्नमेंट चाहती है कि उस लिमिटिंग को हम और लिमिटिंग कर दें, <laughs> ठीक है। तो वो चाहती है कि अगर किसी सरकारी आदमी के खिलाफ कोई भी केस आया है तो सरकार के हाथ में ये फैसला हो कि वो उसको एक्सेप्ट करेगी कि रिजेक्ट करेगी। अरे भाई पहले ही कोई केस आता नहीं है, आता है तो उसके ऊपर कोई इंक्वायरी होती नहीं है, <laughs> तो बिन बात ही कोई लेना ना देना। तो यहाँ पे अभी रिसेंटली क्या हुआ था, केरला कैबिनेट ने रिकमेंडेशन भेजी गवर्नेंस को इस ऑर्डिनेंस को पास करने को लेकर, जिसमें ये बोला है कि गवर्नमेंट के पास में पावर हो एक्सेप्ट और रिजेक्ट करने के लिए वर्डिक्ट ऑफ द लोकायुक्त। <laughs> मतलब वैसे कोई पावर नहीं है ना, इनके पास कोई एजेंसी है ना इनके पास कोई ऑफिस है, कुछ भी नहीं है बेचारे। ऑफिस भी अभी कुछ टाइम पहले ही जाके उनका बना है, कोई पावर नहीं। स्टैचुरी बॉडीज है दोस्तों, लोकपाल और लोकायुक्त 2013 के अंदर बनाई गई। लोकपाल लोकपाल और लोकायुक्त से किसी को फ़ायदा हुआ और नहीं हुआ, लेकिन एक चीज़ हुआ जो कि हुआ मोदी जी को फ़ायदा, क्योंकि सरकार बदल गई <laughs> वरना कुछ तो और हुआ नहीं, देश के लोगों को तो कोई फ़ायदा हुआ नहीं। <laughs> चलिए, तो कुल मिला के एक मतलब वो मूवमेंट जो है वो सरकार बदलने के लिए हुआ और बाकी तो कोई काम हुआ नहीं उससे। चलिए, तो इसमें क्या होता है, ऑम्बुड्समैन बनाए जाते हैं ना, कोई भी पब्लिक बॉडी जो है इसके अंदर सब इंक्लूड है, प्राइम मिनिस्टर से लेकर सुप्रीम, मतलब सब इंक्लूड है इसके अंदर। अगर आप किसी के खिलाफ करप्शन के कोई चार्जेस है, मिनिस्टर है, कुछ भी है, है ना, कोई भी आपका एबीसीडी ग्रुप का कोई ऑफिसर है सरकारी, तो उसके खिलाफ आप इंक्वायरी जो है वो बिठा सकते हो, अगर उसके खिलाफ कोई करप्शन के एलिगेशन है तो। ठीक है, इसके अंदर 50% जो मेंबर होते हैं जुडिशियल मेंबर होते हैं, 50% S T S C O B C minorities के होते हैं। 2019 के अंदर ही लोकपाल को अपॉइंट किया गया और आपको मालूम है पिनाकी पीसी घोष आपको जो है रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट के जज हैं, उनको लोकपाल है जो कि बनाया गया। सेंटर में लोकपाल है, स्टेट के अंदर लोकायुक्त है, है ना, इस तरीके से चलता है। और 1809 के अंदर सबसे पहले दोस्तों स्वीडन के अंदर जो है इसकी शुरुआत करी गई। सोचिए 200 साल पहले, मतलब 200 तो नहीं 150 साल कितने हो गए, 200 साल ही हो गए ना यार, 220 साल पहले दोस्तों स्वीडन के अंदर इसकी शुरुआत कर दी गई। बीस ट्वेंटी सेंचुरी के अंदर सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद में कई सारे देशों ने जो है इसकी शुरुआत करी। 1967 के अंदर एक वायट रिपोर्ट थी nineteen sixty nineteen sixty one के अंदर ग्रेट ब्रिटेन ने भी अडॉप्ट किया। ओके, लोकपाल लोकायुक्त को, ऑम्बुड्समैन को। उसके बाद में हमारे देश में भी दोस्तों 1960 के अंदर इसको प्रपोज कर दिया गया था अशोक कुमार सेन के द्वारा, है ना। लेकिन दोस्तों आपको मालूम है ये इंप्लीमेंट नहीं हुई। उसके बाद शांति भूषण थे जो प्रशांत भूषण के फादर है, उन्होंने भी इनिशिएट किया। कई बार ये बिल आया लेकिन ये कभी भी लागू नहीं हुआ। फाइनली दोस्तों 2012 के अंदर बहुत बड़ा आंदोलन हुआ, उसके बाद भी 5-6 साल निकल गए। फाइनली जाके 2019 के अंदर जाके सुप्रीम कोर्ट ने इसको वैलिडेट करवाया, लोकपाल और लोकायुक्त को बनाया। ये टर्म जो है एल एम सिंघवी साहब के द्वारा कॉइन करे गए थे, ठीक है। चलिए, तो ये वाली बात है। आगे बात करते हैं, नेक्स्ट चलते हैं जो कि है national higher education qualification framework को लेकर। तो रिसेंटली दोस्तों क्या हुआ है कि यूजीसी जो है ना, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, उसने रिलीज किया है एक national higher education qualification framework. National education policy का ही पार्ट होगा, जिसमें क्या बोला गया है कि आप क्या करो, बच्चों के लेवल को है ना, मतलब इसमें लेवल्स बनाए गए हैं और ये बोला गया है कि इस लेवल तक आपको बच्चों को लेके जाना है। तो पहले तो आपका क्या था, टेन प्लस टू का क्राइटेरिया था, है ना, एजुकेशन पॉलिसी के अंदर। अभी क्या हो चुका है, five plus three plus three plus four हो चुका है, है ना। तो फाउंडेशन स्टेट है 5 साल की, फिर प्रेप है ना, प्राइमरी स्टेज, फिर मिडिल और फिर सेकेंडरी स्टेज, ऐसे। तो इसके अंदर बोला गया है कि भाई एक हम लोग लेवल बनाएंगे, उस लेवल के हिसाब से आपको एजुकेशन देनी है। पैरामीटर्स होंगे लेवल 5 से लेकर 10 तक, एक से लेवल 4 तक के कवर करेंगे स्कूल एजुकेशन, फिर उसके बाद में उनको, और बेटर परफॉर्म करने के लिए आने वाले टाइम के लिए प्रिपेयर किया जाएगा। तो ये सब जो है वो फ्रेमवर्क की जो है वो तैयार करे गए हैं। एक्चुअली के अंदर बात करें तो थियोटिकली बातें बहुत अच्छी है ये सब, लेकिन प्रैक्टिकली 1% भी इसका इंप्लीमेंट स्कूल के अंदर नहीं होता है। स्कूल के अंदर बस एक ही जिद बहस है, कैसे परसेंटेज ज़्यादा लाया जाए, कैसे बच्चों को जो है वो दिमाग के अंदर ज़्यादा चीज़ें डाली जाए, रटाया जाए, <laughs> उनको याद करवाया जाए, जबकि प्रोसेस उल्टा है, है ना। एक टीचर का काम ये नहीं होना चाहिए कि जो उसको पता है वो अपने बच्चों को सिखाए। अरे वो तो खैर आज नहीं तो कल जो टीचर क्या सिखाएगा, जो उसको पता है वही सिखाएगा ना। टीचर का काम ये होना चाहिए कि उस बच्चे को अपने खुद से जो है ज़्यादा चीज़ें सिखाने के लिए तैयार किया जाए कि सीखा कैसे जाता है ये सिखाया जाए, रेदर ये कि जो मैं तुझे बता रहा हूँ बस वही सीखना है, वही रटना है। That is not the case. Case उल्टा है। आपको बच्चों को इस तरीके से तैयार करना चाहिए कि बच्चे सोचने पे मजबूर हो, वो सोचे, है ना, वो प्रॉब्लम का सलूशन सोचे। Okay, that is the part of learning. चलिए, आज प्रॉब्लम क्या है कि हम लोग स्कूल से कॉलेज से ग्रेजुएट हो जाते हैं और कोई भी प्रॉब्लम आए तो उसका सलूशन निकालने में हालत ख़राब हो जाती है। बस लोगों को एक काम पसंद है कि दिमाग नहीं लगाओ, कोई ऐसा काम दे दो जिसमें दिमाग लगाने का काम नहीं हो, जो कि सबसे मेरे ख्याल से सबसे बकवास काम है। एक फिक्स काम करने वाले हमारे यहाँ पे ज़्यादा लोग मिलेंगे, है ना। क्यों? क्योंकि बचपन से ही सोचने के ऊपर मजबूर नहीं किया गया है बच्चे को, सोचने की क्वालिटी बिल्ड नहीं करी गई है। ओके, तो ये इंपॉर्टेंट है।
चलो ठीक है गाइज, आगे बात करते हैं वर्ल्ड हेरिटेज नॉमिनेशन को लेकर। वर्ल्ड हेरिटेज नॉमिनेशन की बात करें तो इस बार दोस्तों कमेटी बैठ रही है वर्ल्ड हेरिटेज नॉमिनेशन को लेकर। हमने कई सारे वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर इंक्लूड करने को लेकर कुछ टेम्पल्स है जो कि भेजे हैं, जैसे कि बारहवीं तेरहवीं सेंचुरी का टेम्पल है, है ना, होयसल मंदिर है, उनको हमने इंक्लूड करने के लिए बोला है। ओके, देखते हैं मतलब इंक्लूड होंगे कि नहीं होंगे, जिसके अंदर और भी कई सारे टेम्पल्स है, ये देखिए बेलूर है, हेलीबेड है, सोमनाथपुरा टेम्पल्स है, इन सबको इंक्लूड करने के लिए बोला है। जिसमें चिन्नाकेश्वर टेम्पल है बेलूर के अंदर, है ना, ग्यारह ट्वेल्थ सेंचुरी के अंदर उसको बनाया गया था, लॉर्ड विष्णु का टेम्पल है, ये देखिए बहुत ही ब्यूटीफुल है। इसी प्रकार से होसलेश्वर टेम्पल है, okay, most exemplary architecture example है जो कि माना जाता है। होसेल किंग थे विष्णुवर्धन, उनके द्वारा 1121 के अंदर इसको बनाया गया था, है ना। उसी प्रकार से केशव टेम्पल है, ओके, ये सारे टेम्पल्स को इंक्लूड करने के लिए बोला। अभी की बात करें फिलहाल तो दोस्तों हमारे यहाँ पे कल्चर नेचुरल मिक्स तीनों को मिला के 40 साइट है जो कि वर्ल्ड हेरिटेज साइट देखने को मिलती है। 32 है कल्चर, 7 है नेचुरल और एक है mixed. Okay, current affair shorts की बात करें तो कॉन्टैक्टलेस क्रेडिट कार्ड पतंजलि के साथ में पीएनबी bank ने लॉन्च करे हैं। ओके, इसके अलावा सीनियर एडवोकेट और एडिशनल सॉलिसिटर जनरल रुपेंद्र सिंह जी की दोस्तों मृत्यु हो गई। और गांधी मंदिराम समृद्धि समृद्धि वनम बिल्ड एट श्रीकुलम आंध्र प्रदेश, तो सोशल एक्टिविस्ट ने टेम्पल बनाया है महात्मा गांधी जी के, फ्रीडम फाइटर के, ओके, आंध्र प्रदेश के अंदर। चलिए लोगों को मोटिवेट करने के लिए पंजाब के चीफ इलेक्शन ऑफिसर ने दोस्तों मैस्कॉट लॉन्च किया शेरा। ओके, तो सीईओ है पंजाब के इलेक्शन के, उन्होंने शेरा जो है वो लॉन्च किया। ये असेंबली पोल का एक तरीके से सिंबल है जो कि बताया गया है। इंडिया का फर्स्ट जियोलॉजिकल पार्क जो है वो जबलपुर मध्य प्रदेश में बनाया जा रहा है, अप्रूवल उसका मिल गया है। तो ये था आज का आपका इंपॉर्टेंट सेशन गाइस। इसके अलावा फर्स्ट पेपर मनी जो है वो मैसाचुसेट्स में इशू करी गई 1690 के अंदर अमेरिका के द्वारा, जो आज भी चलती है। अमेरिकन एस्ट्रोनॉट दोस्तों कॉलिन जो है फर्स्ट वुमेन पायलट बनी जिन्होंने स्पेस शटल चलाई। जर्मन क्राफ्टमैन इन्वेंटर प्रिंटर है ना गुटनबर्ग, उन्होंने प्रिंटिंग प्रेस जो है वो बनाया, इन्वेंशन किया। फिफ्टींथ अमेंडमेंट हुआ यूएस के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। ओके, ये कुछ वोकैबुलरी है। स्टंग का मतलब है टू हर्ट, इसके अलावा एंटवाइन का मतलब है ट्विस्ट करना, एक्सोनरेट का मतलब होता है कि टू रिवील करना, है ना, और एब्डिकेशन का मतलब होता है एब्डिकेट करना, डिग्निटी मेंटेन करना, है ना। ब्लैटेंट का मतलब है किसी को कुछ भी बोल देना विदाउट सोचे समझे। फन फैक्ट की बात करें तो दोस्तों आपको पता है बात कि लायन जो है ना वो कभी भी अपने फीट जो है वो टच नहीं करते ग्राउंड के, टो के ऊपर वॉक करते हैं। ये देखो सिर्फ और सिर्फ टो के ऊपर। इसीलिए बोला जाता है कि अगर आपको बेटर रनिंग करनी है तो टो के ऊपर रनिंग करो। अगर आपको है ना, अगर आप स्पोर्ट्समैन हो, रनिंग वनिंग करते हो, जितना अच्छा टो के ऊपर रनिंग होती है उतनी अच्छी नहीं हो। स्पीड के लिए बोल रहा हूँ, अगर आप हाई स्पीड अगर रनिंग करना चाहते हो तो टो के ऊपर भागा करो, ठीक है। और लॉन्ग डिस्टेंस के लिए पूरा फुट आना चाहिए। ये देखिए एक ज़बरदस्त इनोवेशन मात्र तीन सौ रुपये के अंदर, विक्रम प्रॉब्लम का सोल्यूशन देखो, ये देखो कितनी प्रॉब्लम होती थी ना उठाने में, ये देखिए तीन सौ रुपये का एक डिवाइस बनाया, कितना आसान हो गया लेबर के लिए। ओके, ग्रेट इनोवेशन। चलिए इसके अलावा दोस्तों ये सब Unacademy पे आपको मालूम है, Unacademy पे कोई भी एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए आप रेफरल कोड लगा सकते हैं, बी एच यू टेन या भुवनेश टेन, आपको टेन परसेंट ऑफ है जो कि मिल जाएगा। आपको ऐप डाउनलोड करनी है, मोबाइल नंबर डालना है, गोल सेलेक्ट करना है आपका, बारह महीने चौबीस महीने सेलेक्ट करके डाल दीजिएगा। इसके अलावा एक बच्चे की एजुकेशन आप smile for society dot O R G के द्वारा चाइल्ड एजुकेशन स्पॉन्सर चाइल्ड एजुकेशन में जाके हैप्पीनेस सब्सक्रिप्शन पाँच सौ रुपये में ले सकते हैं। ठीक है, आज का पहला सवाल है, बाल्टिक सी से कौन सा कंट्री टच में नहीं है, है ना। Draft policy for senior citizen recognising demographic transition कौन से स्टेट के द्वारा प्रपोज किया गया है? डिजिटल वर्क प्लान दो हज़ार बाईस किसके द्वारा बनाया गया है? टॉप स्टील प्रोड्यूसर पूरी दुनिया में कौन सा कंट्री है? डेथ पेनल्टी इंडिया रिपोर्ट के अंदर किसके द्वारा जारी करी गई? तो ये था आज का आपका इंपॉर्टेंट सेशन गाइस। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you everyone, good bye and have a nice day.